स्वागत है आप सभी का हमारे लाइव प्रोग्राम Comments Ke Jawab। एक और बार हम आपसे माफी चाहते हैं इंटरनेट कनेक्टिविटी डिस्कनेक्ट, डिस्कनेक्ट होने के लिए। वेदर कंडीशंस यहाँ पर ऐसे हैं, बारिश हो रही है, इसके लिए कोई बात नहीं, जो टाइम लैग हो रहा है उस टाइम को हम एक्सपांड करेंगे और आपसे, अ, बातें करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम कंटिन्यू करते हैं। ओके, Comments, ओके, क्या आप हमें लाइव, अ, देख पा रहे हैं? प्लीज फीडबैक दीजिए ताकि मैं इस प्रोग्राम को, अ, कंटिन्यू करूँ। ओके, यहाँ पर शायद से कुछ डिफिकल्टी है। Okay, I am so sorry, internet connectivity issue हमारे कंट्रोल में नहीं। तो चलिए आगे चलते हैं और कुछ Comments की ओर चलते हैं हम लोग। यहाँ पर कुछ लोग दूसरे लैंग्वेज में भी लिख रहे हैं। अ, प्रीतम सालू के, सॉरी मैं आपका, अ, कमेंट समझ नहीं पा रहा हूँ। आयन राजू कहते हैं कि सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च के बारे में बताओ, वो क्यों संडे को नहीं मानते हैं? क्योंकि उनके हिसाब से जो है, अ, पुराने नियम का जो, अ, चौथा नियम है शबत को मानना, वो शनिवार को आता है तो आपको मानना ही पड़ेगा। और हमने क्लियरली देखा है पिछले Comments के, अ, पिछले दो Comments के पहले मैंने जवाब दिया है कि हम पुराने नियम के अधीन नहीं है, और ये जो शबत को मानना, दशमांश देना, ये सब पुराने नियम का कार्य है। यदि हम उस पुराने नियम के कार्य को दोबारा ला रहे हैं, एक नियम को भी अगर हम वापस लेकर आ रहे हैं, तो पॉल सफाई से हमें कहते हैं कि हम बाकी सारे नियमों को भी फॉलो करने के लिए जो है ऑब्लिगेटेड हैं। तो हमें बहुत ही सावधानी के साथ Bible को अप्रोच करना है। और ये जो सेवेंथ डे एडवेंटिज्म जो चर्च है वो शुरू हुआ था विलियम मिलर के द्वारा, जिन्होंने झूठा प्रेडिक्शन किया था कि यीशु मसीह का, अम, आगमन होने वाला है। तो वो आगमन नहीं हुआ 1844 में। आई थिंक मिलराइट मूवमेंट आप सर्च कर सकते हो इंटरनेट में, आपको इसका इंफॉर्मेशन मिलेगा। फिर उसके बाद एलन जी वाइट ने उस, अ, प्रोग्राम को कंटिन्यू किया, मतलब उस क्लेम को कंटिन्यू किया, और बहुत सारे झूठे भविष्यवाणी सेवेंथ डे एडवेंटिज्म चर्च कर चुकी है। तो ये जो पुराने नियम का जो शिक्षा है वो नए नियम में वो लादने की कोशिश कर रहे हैं। हम सैबत फॉलो करने की जरूरत नहीं है, हम रविवार को इसीलिए आराधना करते हैं क्योंकि यीशु मसीह जो है मृतकों में से जो जी उठे वो पहला दिन था।
पहला सरमन, पहला मैसेज जो प्रचार किया गया था यीशु मसीह का, यीशु मसीह के द्वारा नहीं, यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बारे में, वो था हफ़्ते के पहले दिन। यीशु मसीह मृत्यु को से उठकर उनके चेलों को जब उन्होंने दर्शन दिया, वो था हफ़्ते के पहले दिन। और पवित्र आत्मा का जो उंडेला जाना था वो हुआ हफ़्ते के पहले दिन। कुरिन्थ कलीसिया, गलतिया कलीसिया जो है हफ़्ते के पहले दिन आते थे। तो कई सारे एविडेंस हमको Bible से मिलती है। और early church father Ignatius of Antioch, उनका भी अगर आप लेटर पढ़ते हैं वहां हमें पता चलता है कि अर्ली क्रिश्चियन जो है रविवार को मिलकर आराधना करते थे। लेकिन ये सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट शबत को लेकर यहूदी लॉ में जाना चाहते हैं और हमें फिर से उस गुलामी में लेकर जाना चाहते हैं और हमें बहुत ही सावधान रहना है इस बात पे। अभिषेक कहते हैं कि Bible स्टडी के बारे में सजेस्ट की, सजेस्ट कीजिए। Bible के कुछ बुक्स हार्ड है समझने में, उसको कैसे समझे, जैसे लेविटिकस। सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप Bible को एक बार पूरा रीड कर लीजिए, पहले न्यू टेस्टमेंट फिर बाद में ओल्ड टेस्टमेंट, जेनेसिस से लेकर रेवलेशन तक। एक बार आपका ये हो गया तो आप एक अच्छे सिस्टमैटिक थियोलॉजी के किताब को ले लीजिए, या फिर आप जॉन मैकार्थर का ले सकते हैं, या फिर हेनरी सिन है उनका थियोलॉजी आप बुक ले सकते हो, सिस्टमैटिक थियोलॉजी, या फिर उससे भी बेहतर होगा आप नॉर्मन गाइजलर का सिस्टमैटिक थियोलॉजी बुक, इतना मोटा है आप ले लीजिए। पढ़ने का आदत आपको डालना है। एक बार आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी समझ जाएँगे, बहुत सारी चीजें जो आपको समझने में आसानी होगी। Then उसके बाद आप स्टडी Bible ले सकते हो, ग्लोबल स्टडी Bible है ई एस वी वर्जन का, इंग्लिश स्टैंडर्ड वर्जन, वो खरीदने के बाद आप अपोलोजेटिक्स Bible अलग से आता है, वो आप खरीद सकते हो। आपको धीरे धीरे जो है आपको इंप्रूव करना है, रीडिंग का जो खुराक है उसको आपको बढ़ाना है। बस बैठे रहेंगे और सब एक ही रीडिंग में समझ में आ जाएगा, वो आसान नहीं है। पौलुस ने कहां पर ऐसे कहा कि आपको सभी पुराना नियम फॉलोइंग करना होगा, प्लीज टेल मी। हमने नहीं कहा कि अच्छा आप ये पूछ रहे कि कहां पर पॉल ने ये कहा कि यदि हम एक चीज को फॉलो करें तो बाकी चीजों को भी फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूं। और वहां पर जो है खतना के बारे में लिखा है, जो खतना कहां से आता है? आ, खतना आता है पुराने नियम से, और पुराने नियम से एक चीजों को अगर हम फॉलो करते हैं तो हम जो है बाकी चीजों के, बाकी चीजों को फॉलो करने के लिए भी जो है ऑब्लिगेटेड हो जाते हैं करके आ, पॉल हमें कहते हैं। मैं वचन का रेफरेंस अब भी आपको मैं दे देता हूं, बने रहिए मेरे साथ। आप पढ़ सकते हैं इसे रोमियो के किताब में दूसरा अध्याय 25वां वचन, मैं इंग्लिश में पढ़ के दिखा देता हूं। रोमियो की किताब दूसरा अध्याय 25वां वचन में, circumcision has has value if you observe the law, but if you break the law you have become as though you have not been circumcised. आगे पढ़िए, if a man who is, आप आगे पढ़िए एक सेकंड, मैं ओपन करके पढ़ के दिखा देता हूं आपको।
So then, if those who are not circumcised keep the law's requirement, will they not be regarded as they were, as though they were circumcised? आगे का वचन सुनिए। The one who is not circumcised physically and yet obeys the law will condemn you, who even though you have the written code and circumcision a law breaker. आप उसको कंटिन्यूसली पढ़कर देखिए। आई uh, होप मैं आपको सही रेफरेंस दे रहा हूं। Let me cross verify एक बार। यस yes, मैंने आपको सही रेफरेंस दिया है, आप वहां से पढ़कर देखिए। हम जो है ऑब्लिगेटेड रहेंगे आ, बाकी सारे लॉ को भी फॉलो करने के लिए। तो रोमियो की किताब दूसरा अध्याय वचन 24 से लेकर आप पढ़ के देखिए तो वहां पर आपको ये सारी जो बातें मैंने आपको बताया वो मिल जानी है। तो चलिए अगले Comments की ओर जाते हैं। अगर आपको लगता है कि रेफरेंस थोड़ा सा चूक हो गया है तो जल्दी से हमें हमारे टीम मेंबर्स भी जो बता सकते हैं। हमारे टीम मेंबर ने बताया है कि याकूब की किताब दूसरा अध्याय दसवां वचन भी है और रोमियो की किताब दूसरा अध्याय वचन 24 से लिए भी आप पढ़ सकते हैं। यस, आशीष कुमार कहते हैं कि वचन कहता है कि तुम खून ना करना, तो क्या क्रिश्चियन फौज बॉर्डर पर दुश्मन को छोड़ दे? ये जो है वचन को गलत तरीके से समझने का होता है। अगर आप ओल्ड टेस्टमेंट में भी देखेंगे, ओल्ड टेस्टामेंट में भी जो है बहुत सारे वॉर हैं और कुछ लोग इस बात को लेकर आते हैं, देखिए कि आपके Bible में कितना वायलेंस है, Bible में परमेश्वर जो है, परमेश्वर के लोग दूसरे लोगों का कत्ल करते हैं। Bible में जब भी हम वॉर के बारे में पढ़ते हैं वहां पर जस्ट वॉर थियरी इस्तेमाल होता है। जस्ट वॉर थियरी का मतलब क्या होता है? अगर उस शहर को कोई और एनिमी आके अटैक करे, उस शहर को, उस प्रजा को बचाने के लिए जो डिफेंस में किया जाता है उसे जस्ट वॉर कहा जाता है। तो जो फौज में है, सोल्जर्स हैं, उनको जो है जिम्मेदारी दी गई है कि भारत देश को जो है बुरे शक्तियों से यानी कि बुरे लोगों से बचाए रखने का, और ये जो है देश की रक्षा कर रहे हैं और ये रक्षा करते समय जो अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं वो कत्ल नहीं होता है। आपने कितने बार ये देखा है कि फौजी ने 10 लोगों का मर्डर किया है, ऐसे कभी भी नहीं बताया जाता। सो मर्डर अलग होता है और ये जो फौज में जो कार्य किया जाता है वो अलग होता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं करना है। यीशु मसीह ने क्या कहा है कि तुम्हें खून नहीं करना है आपके भाई के साथ। अगर आपके साथ कोई भाई है, आप, आपके बीच में कुछ अनबन हो गया है, लड़ाई हो गई है, तो उसको चाटा ना मारना, अगर वो मारता भी है तो दूसरा गाल देना, वो अगर आपको श्राप देता है उसके लिए प्रार्थना करना, ये बात है। हमें दो अलग चीजों को एक साथ यूज करके कंफ्यूज नहीं करना है। चलिए आगे चलते हैं। शशि हीर पूछते हैं कि जय मसीह की, मेरा सवाल है कि जब शास्त्री लोग व्यभिचार स्त्री को पथराव कर रहे थे तो यीशु जमीन पर झुककर उंगली से क्या लिख रहे थे? आप इसे जानकर क्या करेंगे मुझे बता सकते हैं?
मतलब हम ऐसे सवाल को लेकर आते हैं जिसका जवाब जानने के बाद हमें लगता है हाँ पानी पीने के बाद लगता है ना हाँ प्यास बुझ गया। आगे क्या? आप ऐसे सवालों को लेकर आइए जिसका जवाब जानने के बाद आपको एक आत्मिक उन्नति मिले और उससे जो है आपके अंदर एक आत्मिक बदलावट आए। ये सवाल का जवाब ऑनेस्टली मुझे नहीं पता कि यीशु मसीह वहाँ पर क्या लिख रहे हैं और कोई भी गॉस्पेल राइटर्स ने भी जो है इसके बारे में ज़िक्र नहीं किया है। ये जो नॉन एसेंशियल चीज़ है, इररेलेवेंट चीज़ है, इन चीज़ों पर हम क्रिश्चियंस ध्यान लगाना, ज़िंदगी लगाना कब छोड़ेंगे, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और जो भाई ये सवाल पूछ रहे हैं, मैं उनसे ये पूछता हूँ, यूहन्ना की किताब पहला अध्याय पहले वचन में परमेश्वर यीशु मसीह के बारे में जो कहा गया है उसका डीप स्टडी कीजिए। कोलोसियों में यीशु मसीह की दैविकता के बारे में डीप स्टडी कीजिए। और गलातियों की किताब चौथा अध्याय वचन 22 से लेकर जब मदर जेरूसलेम वाले उसको मिसकोट करते हैं उसका डिटेल स्टडी कीजिए कि वो वचन का अर्थ क्या है। ऐसे सवालों को लेकर अपने समय को भी आप कम बर्बाद कर रहे हो और उस समय को जो है आप अच्छे अच्छे चीजों पे आप लगा सकते हो। चलिए आगे और हम पढ़ते हैं। जय मसीह की ब्रदर बिमला, जय मसीह की, प्रेज लॉर्ड। यश कटारिया पूछते हैं, can you recommend me some apologetics book? ये कहते हैं कि कुछ आप अपोलोजेटिक्स बुक आप हमें रेकमेंड कर सकते हैं। बिल्कुल, नॉर्मन गाइजलर का एक किताब है बेसिक्स ऑफ अपोलोजेटिक्स, ये किताब आप ले सकते हैं, ये आप पढ़कर अपना अपोलोजेटिक स्टडी स्टार्ट कर सकते हैं। नॉर्मन गाइजलर का किताब बेसिक्स ऑफ अपोलोजेटिक्स। और इसके अलावा आप कुछ किताबें उठा सकते हैं जो आपको हेल्प करेंगे। When sceptics ask, ये किताब आप ले लीजिए। Who made God, जो ये किताब है वो आप ले लीजिए। रवि जकरियास का एक किताब है, आ, किताब का नाम मुझे अभी प्रॉपरली क्लिक नहीं हो रहा है, वो किताब है रवि जकरियास का अपोलोजेटिक्स के ऊपर, आप वो ले सकते हैं। रीजनेबल फेथ ऑन गाड, ये किताब है जो डॉक्टर विलियम लेन क्रेग का, ये किताब आप ले सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग आपको करना है बेसिक्स ऑफ अपोलोजेटिक्स, और उसे स्टार्ट करने से पहले आपको सिस्टमैटिक थियोलॉजी समझना है, जो इसका नाम मैंने पिछले दो कमेंट में मैंने आंसर किया है। सैम पुलस्ट यहाँ पर एक वचन कहते हैं कि यशायाह सात के सोलह वचन में दिया गया है, उसके बारे में नया नियम खामोश है, कुछ बताइए। क्या खामोश है आप मुझे बताइए, क्योंकि मैं वचन ओपन करूं, रीड करूं और मैं अंडरस्टैंड करूं कि आपका सवाल क्या है, उतना समय नहीं। आप एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछिए तो मैं आपको बता सकता हूं। गिफ्ट जॉनसन पूछते हैं, गिफ्ट ऑफ टंग्स सही है या गलत? बिल्कुल सही है, ये गलत नहीं है। अन्य भाषा बोलना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जब हम Bible पढ़ते हैं उस समय में हमें Bible सम, अच्छे से समझाती है। हमें अन्य भाषा कलीसियाओं में तब बोलना है जब उसका कोई ट्रांसलेशन कर सके। अगर कोई ट्रांसलेशन करने वाला नहीं तो माइक पकड़ के हमको अन्य भाषा बोलकर लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है। बहुत सारे कलीसियाओं में बहुत सारे पासवान ये करते हैं, अन्य भाषा बोलते हैं, लोगों को सामने वाले को समझ में आता नहीं है। वैसे आपको नहीं करना है। लेकिन Bible अन्य भाषा के बारे में क्या कहती है? वो कहती है कि जब तुम अन्य भाषा में व्यक्तिगत रूप में बात करते हो, तुम्हारा बात और परमेश्वर का बात होता है, तुम्हारे आत्मा जो है परमेश्वर से विनती करती है और वो आप व्यक्तिगत रूप में करना है करके Bible हमको सिखाती है। आप पूछेंगे कहाँ लिखा है, उसके लिए आपको Bible ओपन करके रीड करना है। हर बार रेफरेंस आप यहीं से मत जानिए, खुद भी जो है ढूँढने की कोशिश कीजिए। अगर आपको नहीं मिलता है, आप बोले कि हमारे कमेंट सेक्शन में, फेसबुक पेज में कि फ्रांसिस भाई ने ये बात बोला है, वो कौन से वचन में लिखा हुआ है। आप बोलेंगे कि फ्रांसिस भाई आपको याद नहीं आ रहा है क्या? बिल्कुल मेरे सामने स्क्रीन है और मैं दो मिनट में आपको निकाल के दे सकता हूँ, but I want you to read the Bible. The moment you start reading the Bible and start finding the references for yourself, the way you see Bible will completely change. तो मैं आपको एंकरेज करूँगा इस चीज के लिए। ग्लोरी वर्ल्ड पूछते हैं, ब्रदर कौन सा पंथ सही है, कैथोलिक और Protestant? Answer me, I want to convert into Christianity. Brother मैंने आपको पहले ही कहा है और काफी सारे भाइयों को कहा है, मैं किसी को एंडोर्स नहीं करूँगा, ना पेंटेकॉस्ट को, ना ऑर्थोडॉक्स, ना मेथोडिस्ट, ना कैथोलिक्स, बट कैथोलिसिज्म को जो है मैं बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि उनके शिक्षा जो है Bible के काफी विरोध है। उनके Bible में एडिशनल अपोक्रिफल किताबें हैं जो Bible में उनका जगह नहीं है। जूडिथ, टोबिट, मैकाबेस, ये सारे जो हैं unbiblical, non canonical, deuterocanonical, apocryphal, ये सारे शब्द मैं इस्तेमाल करता हूं इन किताबों के लिए जो Bible में हैं। तो ये कैथोलिसिज्म ज्यादा ट्रेडिशन में फोकस करता है। अ, मेरी से प्रार्थना करते हैं, उनको मीडिएटर बनाते हैं, मूर्ति पूजा करते हैं, रोजरी पढ़ते हैं, ये बिल्कुल बेबुनियाद है। ऑल सेंट्स डे मरे हुए लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं, बिल्कुल बेबुनियाद है। बेबी बैप्टिज्म देते हैं, बच्चा पैदा हो गया उसको पानी में डुबाते हैं, सारे अनबिब्लिकल बातें। तो कैथोलिसिज्म मैं आपको बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूंगा। कोई बॉर्न अगेन चर्चेस जो है आप ढूँढने की कोशिश कीजिए। मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है कि आप कहां से हैं, आप हमारे फेसबुक पेज में मैसेज कीजिए तो आपका लोकेशन जानकर हम वहां पर, अगर हम कोई चर्च जानते हैं हमारे हिसाब से अगर वो लगता है कि हमें सही है तो वो हम रेकमेंड कर सकते हैं। लेकिन यहां पर कोई स्पेसिफिक डिनोमिनेशन को मैं एंडोर्स या प्रमोट नहीं कर सकता, क्योंकि जब तक वो कलीसिया के बारे में हम नहीं जानते हैं, चाहे वो प्रोटेस्टेंट हो, पेंटेकॉस्ट हो, गलत भी हो सकते हैं और सही भी हो सकते हैं। So let us know them in detail. चलिए आगे चलते हैं। अमित कृपलानी पूछते हैं, sir how to overcome temptations? Prayer, simple answer.
ओके, मैं कुछ रेलेवेंट कमेंट ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ जिसमें मैं बचे हुए समय में आंसर दे सकूँ। माधव ध्रुव कहते हैं जीसस क्राइस्ट के वक्त फोटोग्राफी नहीं थी पर चित्रकला थी, क्या जीसस का ओरिजिनल चित्र उपलब्ध है? किसने जीसस को देखकर उसका चित्र बनाया है? आ, बिल्कुल नहीं। अगर आप ज्यूइश कम्युनिटी में देखते हो तो वहाँ पर ऐसा सिचुएशन जो जीसस क्राइस्ट का सिचुएशन है वहाँ पर हैप्पी हैप्पी सिचुएशन नहीं था जहाँ पर यीशु मसीह को आराम से अगर साइड में बैठा देंगे, यीशु मसीह आप उस तरफ देखिए और यीशु मसीह का पेंटिंग निकाला है, बिल्कुल नहीं। यीशु मसीह का रियल इमेज क्या होता है को किसी को नहीं पता है, और जो लोग इमेजेस बना रहे हैं वो सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है समझने के लिए। और जो लोग घर पे वो रिप्रेजेंटेशन वाले यीशु के फोटो को रखकर उसके सामने हाथ जोड़ रहे हैं और उसको यीशु मानते हैं, ये मूर्ति पूजा है। पैशन ऑफ क्राइस्ट में जो यीशु मसीह का एक्टिंग किया है जो एक्टर ने, उसको यीशु मानते हैं लोग, और जब वो वीडियो आता है उसको देखते हैं हे यीशु, बिल्कुल गलत है, वो रिप्रेजेंटेशन है। यीशु मसीह का चित्र जो है वो कोई नहीं जानता है, तो और चित्र को हमें खुद से बनाकर उसके सामने झुकना भी जो है मूर्ति पूजा है, जो कि बिल्कुल गलत है। गिफ्ट जॉनसन पूछते हैं एस्केटोलॉजी सब्जेक्ट पर अपोलोजेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो बनाओ, बहुत जल्द बनाएँगे, बहुत सारे सजेशंस आ रहे हैं तो कोई बात नहीं। जसपाल कुमार पूछते हैं पवित्र आत्मा इंसान पर आता है तो इंसान का मोमेंट क्या होती है? यहाँ पर यह बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जब पवित्र आत्मा एक इंसान के ऊपर आती है वो यहाँ से उस तरफ उछल के गिरता है। कुछ लोग बोलते हैं कि मुझे गरम गरम फील होता है, कुछ लोग बोलते हैं कि मुझे ठंडा सा फील होता है, कुछ लोग बोलते हैं कि मैं कहीं हवा में उड़ रहा हूँ। अब ये सारे चीजों को मैं गलत भी नहीं बोलूँगा, सही भी नहीं बोलूँगा, क्योंकि हर किसी को पवित्र आत्मा पाने का अलग-अलग तरीका होता है। किसी किसी को पवित्र आत्मा स्वीकार करने का जो तरीका है वो बिल्कुल शांत होगा, शायद से एक जगह पे खड़ा है और अपने शरीर में जो है एक बदलावट को महसूस कर रहा है और अपने अंदर से एक खुशी को महसूस कर रहा है। पवित्र आत्मा का स्पर्श ऐसा भी हो सकता है किसी को रोना आएगा, लेकिन यहाँ से कूद कर वहाँ पर जाना, वहाँ से कूद कर वहाँ पर जाना, उठने के बाद यहाँ पर चोट लगा हुआ, पवित्र आत्मा आपके शरीर को तोड़ेंगे नहीं, इतना याद रखिए। तो अगर मैं आपको एक तरीका बताऊँ कि पवित्र आत्मा आएँगे तो आपका शरीर गरम गरम फील होता है, तो जब तक आपको गरम गरम फील नहीं होगा आप जिंदगी भर यही वेट करते रहोगे मेरा शरीर गरम गरम फील नहीं होगा। क्योंकि जब मैं नया क्रिश्चियनिटी में आया, आ, आ, मुझे बताया गया था कि पवित्र आत्मा आएँगे तो आप नीचे गिरेंगे, ऐसे ऐसे उलट पुलट होंगे। मैं इंतजार कर रहा था, सबको देखता है सब उलट पुलट हो रहे हैं, जहाँ पर मैं प्रार्थना में जा रहा हूँ, मैं क्यों नहीं गिर रहा हूँ, मैं क्यों नहीं गिर रहा हूँ, प्रभु मुझे भी गिराओ, प्रभु मुझे भी गिराओ। और अब मुझे पता चल रहा है कि कैसा आ, मतलब इग्नोरेंट प्रेयर और प्रार्थनाएँ मैंने की थी। और पवित्र आत्मा का स्पर्श आपको उठाकर फेंकना नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि पेंटेकोस्ट के दिन में जैसे पवित्र आत्मा आए थे वैसे आ सकते हैं, बिल्कुल मैं कह रहा हूँ आ सकते हैं, लेकिन जो हमेशा प्रेयर मीटिंग में क्रिश्चियन जाते हैं, एक बार पा लिया पवित्र आत्मा ठीक है, मानने वाली बात है, लेकिन हर मीटिंग में वो पलटी लगाते हैं।
मतलब क्या ये कहना चाहते हैं कि पवित्र आत्मा बाहर जाते हैं, अंदर आते हैं, बाहर जाते हैं, अंदर आते हैं तो चेंजेस आता है? ध्यान दीजिए, कोई अशुद्ध आत्मा तो राज नहीं कर रही है। बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, इसलिए मैं इसके ऊपर ज्यादा स्ट्रांग टिप्पणी मैं नहीं करना चाहूँगा। नवजोत कहते हैं कि ब्रदर हमारा मैसेज रीड करो। ब्रदर मैं कोशिश कर रहा हूँ जितना मैसेज मेरे आंखों के सामने है वो रीड करने के लिए, तो माफी चाहूंगा अगर आपका मिस हो गया है तो फिर से एक बार आप रीड करके मुझे बताइए। जे जे पूछते हैं, प्रकाश बिष्ट पूछते हैं, टेल मी अबाउट दशमांश। आप लेट जुड़े हैं, पहले मैंने ऑलरेडी आंसर कर लिया, आप जाकर इस, इस वीडियो के पार्ट वन वाले सेक्शन में देख लीजिए, अपलोड हो गया होगा इंटरनेट पे। जे जे करके एक आईडी है, वो पूछते हैं भाई क्या मुझे पानी से बपतिस्मा लेना जरूरी है क्या? जब मैंने प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन का उद्धारकर्ता स्वीकार करा है तो क्या अब मुझे पानी से बपतिस्मा होना जरूरी है? आपका उद्धार हो गया है लेकिन आपको बपतिस्मा लेना है। जब हम आ, Bible को अच्छे से स्टडी करते हैं तो हमको एक चीज समझ में आता है कि Bible में आ, आ, सील और साइन करके दो चीज होती हैं। सील और साइन मतलब मोहर और चिन्ह। जब अब्राहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया तो अब्राहम का विश्वास जो है उसके लिए मोहर था, लेकिन उसका आउटवर्ड चिन्ह क्या था? आउटवर्ड चिन्ह था खतना। ध्यान से सुनिए, जब भी आप कोई भी चीज खरीदते हैं तो आप उसका रिसिप्ट लेकर आते हैं। वो क्या है? वो रिसिप्ट है आउटवर्ड प्रोक्लेमेशन कि वो चीज आपने खरीदा है, एक्सेप्टेंस। घर का एग्रीमेंट बनाते हैं, पेपर क्यों बनाते हैं? बातचीत कर सही सौदा हो जाता है ना, सील हो गया, वो एग्रीमेंट फिनिश हो गया, लेकिन क्यों लिखते हैं आउटवर्ड साइन? मैरिज में कुछ लोग मंगलसूत्र लगाते हैं, रिंग लगाते हैं, रजिस्टर में साइन करते हैं, क्यों? ये साइन है। वैसे ही परमेश्वर ने अब्राहम को जो है विश्वास के कारण वो धर्मी बना, ये उनका मोहर है और चिन्ह है खतना। इसराइल की प्रजा के पास आएंगे तो वहां पर जो है परमेश्वर ने उनको क्या चिन्ह दिया है? परमेश्वर ने उनको चिन्ह दिया है सब्बात, मोहर नहीं है। वहां पर चिन्ह दिया है सब्बात, और उनका भी मोहर क्या था? खतना। लेकिन जब नए नियम में आते हैं, नए नियम में हमारा मोहर क्या है? इफिसियों की किताब में हम पढ़ते हैं कि छुड़ाए जाने वाले दिन के लिए हमारे ऊपर पवित्र आत्मा का मोहर लगा है। तो मोहर जो है हमारे लिए पवित्र आत्मा है। मोहर हमें कब मिलता है? चिन्ह से पहले। आप एग्रीमेंट कब साइन करते हो? जब आपका बातचीत हो गया, आप सब चीज एग्री कर लेते हो, पैसा ले लेते हो और एग्रीमेंट में आप साइन करते हो। वैसे ही यीशु मसीह को एक्सेप्ट करते ही आपके ऊपर पवित्र आत्मा का मोहर लग जाता है। फिर उसके बाद आप क्या करते हो? वो चिन्ह को दिखाते हो। वो चिन्ह क्या है? वो चिन्ह है बपतिस्मा। इसीलिए यीशु मसीह कहते हैं अट्ठाईस, मत्ती अट्ठाईसवां अध्याय वचन अठारह और उन्नीस में कि तुम क्या करो, बपतिस्मा लो। तो यीशु मसीह ने कहा बपतिस्मा लेना है तो हमें लेना है। नहीं लेने का कारण क्या है?
जब यीशु मसीह ने कहा लो, तो नहीं लेने का कारण क्या है? बपतिस्मा लेने से आपका उद्धार नहीं हुआ, खतना करने से अब्राहम छुड़ाया नहीं गया, अब्राहम धर्मी नहीं माना गया, या फिर सबत मानने से इसराइल के लोगों की छुटकारा नहीं मिली। परमेश्वर ने पहले अब्राहम को न्यायी ठहराया, धर्मी ठहराया, फिर उसका चिन्ह था खतना। वैसे ही इसराइल के प्रजा को परमेश्वर ने पहले छुड़ाया, छुड़ाने के बाद उसका चिन्ह परमेश्वर ने क्या कहा कि तुम गुलामी में थे, उसको स्मरण करने के लिए तुम इस आराम के दिन को स्मरण करो जो कि सबत है, वो चिन्ह था। वैसे नए नियम में यीशु मसीह को स्वीकार करते ही पवित्र आत्मा का मोहर आपको मिला और उसका आउटवर्ड अपीयरेंस क्या है आपका, ये बपतिस्मा। तो आपको बपतिस्मा लेना जरूरी है। सवाल आती है जो क्रूस पर था व्यक्ति, उसका क्या हुआ? उसको मौका नहीं मिला बपतिस्मा लेने के लिए, लेकिन आपको मौका है, इस मौका को आपको गंवाना नहीं। अगर मौका नहीं मिल रहा है तो अलग स्टोरी है, लेकिन मौका आपको ढूंढना है। चलिए, हमारा समय तो हो चुका है एक घंटा पांच मिनट, तो क्या आ, आप चाहते हैं इस प्रोग्राम को हम लाइव कंटिन्यू करें? यहां से मयूर भाई यस यस कर रहे हैं, तो मैं आप लोग से जानना चाहूंगा क्या हमारा प्रोग्राम और कुछ मिनटों के लिए लाइव जाए? अगर हाँ तो कमेंट में जल्दी से बताइए। एक छोटा सा ब्रेक मैं भी ले लेता हूं। अगर कमेंट में काफी लोग हाँ नहीं कह रहे हैं तो उसके बाद मैं ब्रेक से दोबारा लौटूंगा और प्रार्थना करके इस प्रोग्राम को मैं समाप्त करूंगा। बने रहिए। Praise the Lord, welcome back. काफी सारे लोगों ने बोला कि यस हमें <laughs> कंटिन्यू करना चाहिए, लेकिन लोग नहीं बता रहे कि कितना समय के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। अगर आप बताएंगे कितना टाइम के लिए, मैं तो पांच मिनट के लिए कंटिन्यू करूंगा और समाप्त कर दूंगा। लेकिन आज इंटरनेट का दिक्कत होने के कारण चलिए हम थोड़े समय के लिए एक्सटेंड करते हैं, और जब लगे कि हमें समाप्त करना है, हमारे टीम मेंबर हमको यहाँ पर फीडबैक दे देंगे। मैं तो चाहूंगा कि रात भर आपसे बैठकर बातें करते रहूं। चलिए कुछ और Comments की ओर चलते हैं।
सोनू कुमार कहते हैं कि भाई जी कभी मेरा भी आंसर दिया करो भैया, I am so sorry, मैं कोशिश कर रहा हूँ मैक्सिमम Comments पढ़ने की, लेकिन देखिए बहुत सारे कमेंट मैंने जो ऐसे इरेलीवेंट क्वेश्चन आ जाते हैं, दाढ़ी बनाना है क्या, सिंदूर लगाना है, तो ये सारी चीजों में जो है मेन मेन क्वेश्चन जो है आ, बदल आ, मतलब मिस हो जाता है। प्रेरणा मैथ्यू का एक सवाल है, देखिए वो कहते हैं कि my question is that कि Bible कितने साल पहले लिखा गया था, आंसर प्लीज। Bible जो है कितने साल लिखा गया, ये सही क्वेश्चन नहीं। आप पूछ सकते हैं कि Bible कितने साल पहले कंपाइल किया गया था, क्योंकि Bible का लिखने का अगर आप टाइम पीरियड देखोगे, पुराना नियम जो है यहूदियों के पोजेशन में काफी टाइम से था और उसका एक पार्ट जो है यीशु मसीह जो है भवन में रीड कर रहे थे। और नए नियम के दिनों में भी अगर आप देखेंगे यीशु मसीह के 15 से 25 साल या 35 साल के बीच में कोलोसियंस के किताब के हिसाब से आ, हमें पता चलता है कि वो 15 से लेकर 25 साल के या 35 साल के बीच में जो है बहुत सारे लेटर्स जो पॉल ने लिखी उसका सबूत है। तो ये सारी चीजों को कंपाइल करके जो है एक साथ लाया गया। तो ऐसा नहीं कि Bible लिखने के लिए Bible कितने दिन पहले लिखा गया, Bible it was written in in a period of almost 40 years जो है, नहीं 40 इयर्स भी मैं बहुत कम कह रहा हूं, उससे भी ज्यादा समय जो है 40 ऑथर्स, सॉरी 40 ऑथर्स के द्वारा over a period of so many years जो लिखा गया है। तो स्पेसिफिक टाइम नहीं है Bible कभी लिखी गई है, उसको कंपाइल किया गया है at a point in time. यहां पर एक भाई पूछते हैं कि क्या आ, क्या ब्रदर प्रभु ने स्नेक को श्राप क्यों दिया, पाप तो शैतान ने किया था। बिल्कुल, क्योंकि देखिए शैतान जिस इंस्ट्रूमेंट को यूज करता है वो श्राप के आ, श्राप के लायक हो जाता है। यूदास इस्करियोत को भी देखिए, यूदास इस्करियोत को जो है पूरी तरह शैतान ने उसको इस्तेमाल किया था, यूदास इस्करियोत ने जगह दिया था और उसके कारण जो है यूदास इस्करियोत ने फांसी ले लिया। आज ये भी बात है कि आप शाप स्नेक का ही मत लीजिए, अगर शैतान आपको भी एज एन इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा है या फिर किसी व्यक्ति को, स्त्री को यूज कर रहा है, वो भी जो है परमेश्वर के द्वारा श्राप ही पाएगा। चलिए यस यस, काफी सारे लोगों ने यस यस कहा है, तो चलिए हम Comments को कंटिन्यू करते हैं। और बहुत सारे लोगों का कमेंट मिस हो रहा है, मैं जानता हूं आपको बुरा लग रहा है, but I am so sorry. Ajay Rong भी पूछते हैं, प्रभु यीशु के नाम से जो कोई भी बीमारों को चंगा करते हैं वो सब यीशु के नाम से करते हैं, क्योंकि प्रभु यीशु ने कहा था मेरे नाम से मांगोगे तुम्हें मिलेगा, तो फिर वे सब कैसे कुकर्म, समझ नहीं पाया आपका सवाल क्या है।
अनिल प्रसाद कहते हैं कि एक सिस्टर मेरे से कुछ सलाह मांगी मैरिज को लेकर, दो बार मैरिज कर चुकी हैं बट मेरे को एक बार के बारे में बताई है, किसी अविश्वासी जो मैरिज हो चुका है उससे मैरिज करेंगे बोल रहे हैं। इस टॉपिक पर जो है आ, मैं आपको स्ट्रांगली रेकमेंड करूँगा कि आप अपने कलीसिया के पास्टर से, सीनियर से बात कीजिए जो ऑलरेडी मैरिड हैं, जिन्होंने अपने शादी में अच्छा समय बिताया है ट्वेंटी थर्टी इयर्स, क्योंकि ये शादी का अनुभव के ऊपर कमेंट करने के लिए मैं उतना अभी एक्सपीरियंस्ड नहीं हूं, तो मैं शादी के ऊपर अभी मैं कमेंट नहीं करना चाहूंगा। तो प्लीज आप अपने सीनियर पास्टर को, कलीसिया के एल्डर से बात कीजिए, क्योंकि ये मैरिज जो है बहुत ही सेंसिटिव चीज होती है और उसके ऊपर मैं यहाँ पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा। अच्छा, एक भाई कहते हैं कि 10 बजे तक कंटिन्यू कीजिए, 10 बजे तक बहुत ज्यादा टाइम हो जाएगा, उतना कंटिन्यू करूंगा तो। शकील कहते हैं I am from Pakistan, God bless you brother, आप कहीं से भी हो प्रभु यीशु मसीह आपसे प्रेम करता है। हिंदी में स्टडी Bible कौन सा है? फिलहाल जो है हिंदी में एक Bible मैं जानता हूं जो स्टडी Bible है, रायरी Bible स्टडी है, रायरी Bible स्टडी बुक है। I do not know उसका कॉस्ट कितना है, कितना कॉस्ट आपको पता है ब्रदर? रायरी, रायरी, रायरी Bible स्टडी जो आपके पास है टू थाउजेंड रुपीज का है, अमेज़न में मिलता है वो, फिर OM stores online, online so online में जो है ओएम बुक स्टोर में आप जाइए, रायरी Bible स्टडी करके है हिंदी में, I think two thousand rupees उसका कॉस्ट है, आप लेकर उसे फिलहाल यूज कर सकते हैं। और जब जब और Hindi Bible, Hindi study Bible आएंगे हम आपको अपडेटेड रखेंगे। <laughs> One hour, one hour. Prince Rajput कहते हैं कि tell me right way of praying, कैसे प्रेयर करें, यहोवा से या जीसस से? आप यहोवा से प्रेयर कीजिए, जीसस से प्रेयर कीजिए, यहोवा ही यीशु है और यीशु ही यहोवा है, तो आपको यहाँ पर नाम को लेकर कंफ्यूज नहीं होना है। और हाँ, कमेंट में एक भाई का सवाल आया था, वो सवाल का भी मैं जवाब देता हूं, लेकिन उससे पहले ब्रदर एंड सिस्टर हैं, पता नहीं, आ, आपको प्रार्थना करने का तरीका यीशु मसीह मत्ती की किताब में छठा अध्याय में नौवें वचन से सिखाते हैं कि आपको इस प्रकार प्रार्थना करना है। यीशु मसीह वहां पर फॉर्मेट देते हैं, जब आप प्रार्थना शुरू करते हैं तो आपको ऐसे प्रार्थना करना है कि हे हमारे स्वर्ग में विराजमान पिता। उसका यह मतलब नहीं है कि आप उसको जो है रटोगे। परमेश्वर यीशु मसीह आपको बता रहे हैं कि जब तुम प्रार्थना करने बैठोगे पहले तुम स्वर्गीय पिता की महिमा करो, उनका नाम पवित्र माना जाए, मतलब उनकी, उनकी पवित्रता की उनकी स्तुति करो। फिर आगे आगे आप उन वचनों को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका प्रेयर का फॉर्मेट कैसा होना चाहिए। उस प्रेयर में आप दूसरों के लिए प्रार्थना करते हो, खुद के जरूरतों के लिए प्रार्थना करते हो, प्रभु से आप, अ, पाप क्षमा मांगते हो और, अ, आगे का दिन के लिए भी परमा-, परमेश्वर से आप अनुग्रह मांगते हो और उस प्रार्थना को समाप्त करते हो। सो मत्ती की किताब छठा अध्याय नौवें वचन से आपको प्रार्थना करने का एक तरीका, बुलेट पॉइंट बताया जा रहा है, उसके आधार पर point number one, point number two ऐसे लिखकर आप प्रार्थना कर सकते हैं।
नवजोत पूछते हैं, लोग पूछते हैं शैतान ने अय्यूब का सब कुछ नाश किया पर उसका वाइफ क्यों नहीं? क्यों भैया आप, आप इतना गुस-, गुस्सा क्यों हो गए? अय्यूब की पत्नी को नाश क्यों नहीं गया? <laughs> आप क्यों गुस्सा हो गए? आप परमेश्वर, ये तो बहुत अच्छा सवाल है, वैसे मैं आपका मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, लेकिन पढ़ते समय मुझे ऐसा लगा कि मतलब उनके पत्नी को नाश करने से मुझे खु-, क्या खुशी मिलेगी। वैसे, अ, याकूब ने जो जो खोया था उसका दो गुना आशीष या उससे बढ़कर आशीष जो है अय्यूब को परमेश्वर देने वाले थे। जानवर को डबल ट्रिपल करके परमेश्वर ने दिया, लेकिन जब उनको, अ, आशीष देनी थी या फिर उनको फिर से और भी बच्चे देने थे, तो परमेश्वर ये नहीं करेंगे कि उनकी पत्नी को मारकर नई पत्नी देंगे, ये तो इलॉजिकल वाली बात हो गई है। और उनके पत्नी के द्वारा जो है अय्यूब को जो है, अ, आगे चलकर और संतान उत्पन्नी, उत्पत्ति करने में जो है मदद हो सकती है, इसलिए उनके पत-, पत्नी को जो है, अ, परमेश्वर ने मारा नहीं और सिर्फ बच्चा उत्पन्न करने वाले के मशीन के नाम पर उसको रखा नहीं, क्योंकि परमेश्वर जानते हैं कि जो जीवन साथी होती है वो बहुत मुख्य होती है और उसका विनाश परमेश्वर उतना आसानी से अय्यूब के जीवन में आपने जैसा देखा उतना नहीं करेंगे। और उस समय में वो अय्यूब को कोस रही थी, लेकिन अय्यूब का जिंदगी जो है एक गवाही का रूप में हमें दिख-, देखने को मिल रहा है। तो ये एक अच्छा उदाहरण है Bible में अय्यूब के जीवन से हम सीख सकते हैं। तो प्लीज किसी के वाइफ को मरने या ना मरने से हमें कोई फायदा, हमें खुश भी नहीं होना और बुरा भी नहीं लगना चाहिए। क्विटी डेविड कहते हैं टू टॉर्मेंट जॉब, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई ये मैं इसको बिल्कुल एंकरेज नहीं करूंगा ऐसे कमेंट को, बिल्कुल नहीं। यशिका पूछते हैं, सर जब कोई पर्सन प्रेयर करता है तब वहां बैठे कुछ लोग यस जीसस हालेलुया एसेट्रा बोलते हैं, वो क्यों करते हैं और ये सही है क्या? जी बिल्कुल, कि देखिए जब इसराइल के जो लोग थे वहां पर जब मूसा जो है निर्गमन के किताब में, व्यवस्था विवरण की किताब में और निर्गमन की किताब में ये घटना आप पढ़ सकते हैं। जब मूसा वो न्याय नियमों को पढ़ रहे तो वहां के लोग जो बैठे थे वो आमेन ऐसा ही वो, ऐसा ही वो कह रहे। तो जब आप दो से तीन एक साथ जुट होकर प्रार्थना करते हो, अगर एक भाई एक टॉपिक के लिए प्रार्थना कर रहा है और बाकी सारे लोग कहते हैं कि yes Jesus praise the Lord amen, हाँ प्रभु ऐसा ही होने दो, आमेन हालेलुया, इसका मतलब क्या हो रहा है, वहां पर एक मन हो रहा है। सभी चार पांच भाई एकजुट होकर परमेश्वर से एक ही चीज के लिए विनती कर रहे हैं और परमेश्वर ऐसे प्रार्थनाओं पर प्रिय रखता है। इसका मतलब यह नहीं कि एक आदमी मांगेगा तो मैं नहीं दूंगा, चलो एक साथ बोलो अ, यीशु मसीह की जय, यीशु बाबा की जय, वैसे यीशु खुश नहीं, खुश नहीं हो रहे हैं। यीशु मसीह वहां पर जो है एकाग्रता लेकर आ रहा है कि मतलब प्रार्थना के द्वारा यीशु मसीह इंसान के अनेक सोचों को, अनेक दिलों को एक साथ जोड़ रहे हैं। इससे प्रेम बढ़ता है जब आपका सोच दिल एक टॉपिक के, एक ऑब्जेक्ट के ओर चलता है। तो ये एकजुट होकर प्रार्थना करना कोई साधारण बात नहीं है, ये भाईचारा बढ़ाने का और प्रेम बढ़ाने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है। यीशु मसीह कह रहे हैं it is called as fellowship.
बिनीता हेमरम पूछ रहे हैं कि प्लीज़ आंसर हेवन और paradise where does the saved go when they die जब uh, uh, जो परमेश्वर को विश्वास किए हुए लोग जब मरते हैं तो वो पैराडाइज में जाते हैं करके हमने देखा था। यीशु मसीह ने उस चोर को सूली पर कहा कि today you will be with me in paradise और पैराडाइज को आ, ये भी कहा जाता है कि अब्राहम्स बूजम करके कहा जाता है जब वो रिच मैन और लाजरस का जो घटना होती है वहाँ पर बताई और जो मरे हुए हैं वो हेडिस में जाते हैं। स्वर्ग में जो जाना है और नर्क में lake of fire lake of fire अभी तक बाकी है। वो कब? जब शैतान को भी उसमें डाला जाएगा और स्वर्ग राज्य में न्याय के बाद जो है हमें वहाँ पर जाने की अनुमति मिलती है। और उसके बीच में दरमियान में क्या होता है, उसके बहुत सारे थियरीज हैं। कुछ लोग कहते हैं सोल स्लीप की हम सो जाते हैं, हमको पता नहीं चलता है यीशु मसीह आने के बाद। ये बिल्कुल बेबुनियाद है, Bible में इसका एविडेंस नहीं है। और कुछ लोग एविडेंस निकालते हैं, थोड़ा सा कन्विंस लगता है। तो एक थियरी है वो, दूसरा थियरी कहते हैं कि वो पैराडाइज में कॉन्शियस वे में रहते हैं। तो बहुत सारे थियरीज हैं, लेकिन इतना Bible को पढ़ने से हमें पता चलता है कि मरने के बाद हम पैराडाइज जाते हैं क्योंकि यीशु मसीह ने उस चोर को कहा। आई थिंक सो ये क्वेश्चन आप काफ़ी टाइम से पूछ रहे थे। <laughs> गोल्डी चहल कहते हैं, हमारी हर एक प्रार्थना का जवाब परमेश्वर देता है, जय फिर क्यों, फिर कुछ बातों का नहीं। यस कुछ बातों का जवाब परमेश्वर नहीं देता है क्योंकि परमेश्वर को पता है कि कौन से सही समय में आपको देना चाहिए। एक उदाहरण ले लीजिए, अगर कोई लड़का है 16 साल का, वो अपने पप्पा को देखकर कह रहा है, यार मुझे बाइक दिला दो पप्पा, मुझे करिश्मा, मुझे या फिर होंडा सिटी कार दिला दो। अगर उसका पापा होंडा सिटी कार दिला रहे हैं तो क्या सही कर रहे हैं, या फिर नहीं दिला रहे हैं तो क्या वो गलत कर रहे हैं? आपको सोचना है कि इसमें से कौन सा सही है। अब लीगल एज जो होता है ड्राइविंग का वो होता है अठारह इंडियन गवर्नमेंट के हिसाब से। तो पिताजी को क्या करना है, जानना है कि सही समय क्या है मेरे बेटे के लिए। उसको लाइसेंस आ गया, गवर्नमेंट ऑथोराइज्ड बन गया और उसको ड्राइविंग आती है और अच्छे से वो रोड पे चला पाएगा। जब पिता को लगे कि बेटा सही तरीके से तैयार है उस चीज को अनुभव करने के लिए, तब वो पिता दे सकता है। Bible का वचन कहता है हम बुरे माता पिता इतना हमारे बच्चे के लिए सोचते हैं तो हमारा स्वर्गीय पिता हमारे लिए कितना और अच्छा सोच सकता है। उनको पता है कि कौन से समय में क्या देना है। मैं अपने जीवन में भी बता सकता हूं, कुछ ऐसे दर्द हैं, कुछ ऐसे <clears throat> problems है मेरे लाइफ में, वो सारी चीजें कभी मुझे ऐसे सोच में नहीं डालती कि परमेश्वर जो है आ, मेरे प्रार्थना को नहीं सुन रहा है। कभी-कभी सोच आती भी है, फिर भी मुझे एक आश्वासन मिल जाता है कि नहीं, परमेश्वर को पता है कि कौन से समय में चीजें करनी है। और मैं हमेशा एक वर्ड कहता हूं, गॉड is in control. परमेश्वर हर चीजों को अपने काबू में रखा है और परमेश्वर के अधीन है, उनको पता है कौन से समय में देना है। तो हमें उस बात को लेकर बहस नहीं करनी है, हमें यही कहना है, तेरी इच्छा पूरी हो जाए। केवल गाने में नहीं, रियल लाइफ में भी हमें इस चीज को जो है अनुभव करना है और हमें इसे परमेश्वर को करने के लिए हम अपने आप को खुलकर छूट देनी चाहिए। ये मेरा मानना है। प्रेम सिंह कहते हैं कि भाई हम देख रहे हैं कि आप बार बार हमारा कमेंट छोड़ रहे हैं, कोई बात नहीं, प्रभु यीशु आपको आशीष, बहुत आशीष दे। बिल्कुल नहीं भाई साहब, हम आपके कमेंट्स को इग्नोर नहीं कर रहे हैं। मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, देखता हूँ एक बार फिर से मैं आपका कमेंट कहाँ पर मैंने मिस किया। देखिए मैं आपके सामने देखिए देखो स्क्रॉल कर रहा हूँ, बहुत सारे कमेंट और रीड करना बहुत मुश्किल है ब्रदर, बहुत फास्ट फास्ट जाता है, तो प्लीज आप अपसेट मत हो जाइए, बुरा मत मानिए। अगर यहाँ पर भी मिस हो जा रहा है, आप हमारे फेसबुक पेज में एनी टाइम आप जुड़ सकते हो जवाब के लिए। सुनील गोंडा कहते हैं, स्वर्ग में जब लूसीफर अपने ऊपर घमंड किया था, मेरा सवाल है कि स्वर्ग तो इतना पवित्र जगह है, अचानक से घमंड का विचार कैसे आ सकता है? बिल्कुल अच्छा सवाल, और बहुत सारे लोग इनका जवाब जानते भी है, कमेंट में लोग बैठे हैं, वो लोग हो, हो सकता है ये सवाल का जवाब ऑलरेडी टाइप कर रहे हैं। देखिए, परमेश्वर ने हर एक जीव को जो है चुनने की शक्ति दी है। अब ये चुनने की शक्ति स्वर्ग में डीएक्टिवेट मोड में नहीं होता है, ये चुनने की शक्ति हर जगह एक्टिव रहता है। अब जितने भी स्वर्गदूत हैं वो सभी भी जो है अपने चुनौती के शक्ति के एक्टिव मोड में है। ऐसा नहीं कि परमेश्वर ने उनको रोबोट बनाया और जबरदस्ती वो परमेश्वर की आराधना करेंगे। ये गलत चीज हो गया ना कि मतलब अगर परमेश्वर ने कुछ करोड़ों स्वर्गदूत को बना दिया और मतलब जबरदस्ती रिमोट दबाया तो वो लोग पवित्र पवित्र गा रहे, नहीं, वो स्वर्गदूत अपने खुद के मर्जी से परमेश्वर की महिमा कर रहे हैं। और मैंने शुरुआत में आपको एक्सप्लेनेशन दिया था कि परमेश्वर ने शैतान को क्यों नहीं मारा। अब ये जो स्वर्गदूत गा रहे हैं और प्रकाशित वाक्य में इसका वर्णन है ना, हजार लोग, सेनाओं का परमेश्वर पवित्र अति पवित्र पवित्र अति पवित्र है सेनाओं का प्रभु, है सेनाओं का प्रभु। ये क्यों, ये क्यों गा रहे हैं प्रकाशित वाक्य में ये स्वर्गदूत? क्योंकि वो अपने फ्रीडम ऑफ चॉइस से खुद से गा रहे हैं। और शैतान को वो फ्रीडम ऑफ चॉइस मिला था लूसीफर को, जो शैतान बनने से पहले जो लूसीफर है, केरूब है, चीफ केरूब माना जाता है। स्वर्गदूतों में भी कैटेगरी होती है, केरूब, सेराफ और एंजल्स। इसके बारे में आगे आने वाले दिनों में हम स्टडी करेंगे कि एंजल्स में भी अलग-अलग टाइप के एंजल्स होते हैं, केरूब, सेराफ और मलाक यानी कि एंजल। इसके बारे में भविष्य में अगर परमेश्वर की मर्जी हो तो डीप स्टडी करेंगे। देखिए मैं आपको बता रहा हूं, बहुत कुछ है सीखने के लिए, बस ये तो शुरुआत है। बस आपसे विनती है कि आप प्रार्थना में हमें याद रखिए और काफी आगे परमेश्वर हमको लेकर जाएगा सीखने और सिखाने के लिए। तो सवाल का जवाब यह है कि वो अपने फ्रीडम ऑफ चॉइस में उन्होंने अपने आप के ऊपर ये घमंड लेकर आया। घमंड का मतलब क्या है?
मैं कर, मैं, मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं। लेकिन दूसरे स्वर्गदूत ने क्या कहा? वहां पर और एक पावरफुल स्वर्गदूत है, कौन? माइकल, जिनके अंदर इतनी शक्ति है वो शैतान को खत्म कर सके। वहां पर एक और स्वर्गदूत है, खुश, खुशखबरी देने वाला, गैब्रियल। उनके अंदर क्यों नहीं सोचा है? क्योंकि वो लोग पूरी तरह कन्विंस थे अपने हृदय में। हृदय में बोलना ये शब्द इसके लिए बोल रहा हूं कि आप समझे, वो अपने आप में इतने कन्विंस थे कि हमारा खुदा, हमारा सृष्टिकर्ता वो बिल्कुल सही है, वो गलत नहीं कर सकता है। लेकिन लूसीफर के अंदर ये थॉट नहीं थी। तो आशा करता हूं ये चीजें आपको समझ में आ रही है। महेंद्र सिंह पूछते हैं, brother what is the meaning of Genesis 1:26? उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय 26वें वचन में परमेश्वर कहते हैं कि आओ मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाते हैं। ये इनका सवाल है कि kindly explain the meaning of let us, because at the time of Genesis God was only one to make man. Kindly explain bro. बहुत अच्छा सवाल है मनिंदर। ये सवाल को जो है आ, मदर जेरूसलेम वाले जो हैं वो गलत तरीके से प्रेजेंट करते हैं। वो कहते हैं, आ, जो भाई पूछ रहे थे ना वो आनसंग के बारे में थोड़ा बता दीजिए, तो वो कहते हैं कि यहां पर देखो परमेश्वर कहते हैं कि आओ हम, तो यहां पर पिता है, पुत्र है और माता है। बिल्कुल गलत है। जब हम उसे पढ़ते हैं इब्रानियों के भाषा में तो हमें पता चलता है, जब भी Bible, आप पहला वचन ही पढ़ लीजिए, क्या लिखा है पहला वचन, उत्पत्ति का पहला अध्याय का पहला वचन, in the beginning God created the heavens and earth. आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। लेकिन जो शब्द परमेश्वर इस्तेमाल किया है पहला अध्याय पहला वचन में, वो है एलोहिम। एलोहिम का मतलब क्या होता है? एलोहिम का मतलब लोगों को लगता है कि गॉड, नहीं, एलोहिम का मतलब होता है गॉड्स, प्लूरल फॉर्म। तो कुछ ट्रांसलेशन को अगर लिटरली मैं ट्रांसलेट करूं हिब्रू से तो ऐसा आएगा, in the beginning gods created heaven and the earth. आप गॉड्स का मतलब क्या है? जो लोग ट्रिनिटी को रिजेक्ट करते हैं उनके लिए यह बहुत ही दुख देने वाला पैसेज है। और उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय 26वां वचन भी जो है दुख देने वाली वचन है, क्योंकि जो ट्रिनिटी को रिजेक्ट करते हैं मॉडलिस्टिक व्यू रखते हैं, यानी कि खुदा संख्या पूर्वक एक है, मतलब उनका अस्तित्व एक है और व्यक्तित्व एक है। मानने वाले को एलोहिम शब्द को समझाना आसान नहीं होता है। वैसे ही उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय 26वें वचन में जब परमेश्वर ने कहा कि आओ हम मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाएंगे, तो ट्रिनिटी वाले इस वचन को एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो ट्रिनिटी को मानते हैं वो लोग इस वचन को एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि हमारा जो खुदा का अस्तित्व एक है, his being is one, और उनका व्यक्तित्व तीन है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा, जो तीनों को इक्वल हैं और को एग्जिस्ट करते हैं, मतलब वो एक समान है, एक ही एसेंस है और एक ही खुदा है। लोग कहेंगे कि इस बात को मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, बहुत सारी बातें जो है नहीं समझ में आ रहा है तो वो कॉन्ट्रडिक्शन नहीं हो जाती है। अगर मैं आपको एक छोटा सा मेमोरी कार्ड दिखाऊँगा और कहूँगा कि ये वन ट्वेंटी एट जीबी का है, साधारण आदमी बोलेगा अरे इतना सा छोटा कार्ड में हजारों गाना कैसे जाएगा। आप, मैं यहाँ पर मुंबई में बैठा हूं, आप पूरे इंडिया में या फिर इंडिया से बाहर मुझे सुन रहे हैं, मतलब हवा में सब आ रहा है और आपके मोबाइल में आ रहा है, ये कैसे? मतलब इस चीज को आप समझ नहीं पा रहे हो तो अब ये, ये नहीं कहेंगे ना ये इलॉजिकल है। आप क्या करेंगे, एक्सपर्ट के पास जाएंगे जो ये टेक्नोलॉजी को बनाता है। तो एक्सपर्ट कौन है? Bible. जब Bible के पास आते हो, Bible कहता है मनुष्य का अस्तित्व एक है और उसका व्यक्तित्व एक है, लेकिन जरूरी नहीं है कि उसको बनाने वाला खुदा का व्यक्तित्व और अस्तित्व एक होगा। उदाहरण के तौर पर अगर आपके हाथ में अभी मोबाइल है, आप ईयरफोन लगा के सुन रहे हो, मतलब वो मोबाइल मनुष्य की सृष्टि है। अगर वो मोबाइल को सोचने की शक्ति देते, एक सेकंड के लिए सोच लीजिए, क्या मोबाइल ये सोचे मेरे पास टच स्क्रीन है, मेरे पास कैमरा है, मेरे पास सेंसर्स है और मेरे अंदर एप्स हैं, मतलब मुझे बनाने वाला भी वैसा होगा? नहीं, मोबाइल कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन उसको बनाने वाला उससे भी कॉम्प्लेक्स बीइंग है, होना ही चाहिए, because एक कॉम्प्लेक्स बीइंग जो है दूसरे कॉम्प्लेक्स चीज को बना सकता है। वैसे ही परमेश्वर अगर मनुष्य के जैसा एक अस्तित्व एक व्यक्तित्व है तो उसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, वो सेम हो जाता है मनुष्य के जैसा। लेकिन परमेश्वर वो ऐसा है कि उनका अस्तित्व एक है, उनका व्यक्तित्व तीन है। अब इसको समझने का तरीका क्या है? हमारे YouTube, अ, फेसबुक पेज में हमने एक अच्छा वीडियो शेयर किया था डॉक्टर नबील कुरैशी का, जो बहुत ही परमेश्वर के अच्छे दास थे, अ, जो मुसलमान फैमिली से कन्वर्ट हुए थे, उनका वीडियो मैंने शेयर किया था। बीइंग, अस्तित्व का मतलब होता है क्या, आप क्या हैं, आप क्या हैं, मैं क्या हूं, इंसान है। मैं कौन हूं? मैं फ्रांसिस हूं। मैं कौन हूं? मैं इंसान नहीं हूं। मैं क्या हूं? वो इंसान है। अगर आप पूछेंगे कि आप क्या है, मैं बोलूंगा इंसान। अगर आप पूछेंगे तुम कौन हो, मैं ये नहीं बोलूंगा मैं इंसान हूं। आप बोलेंगे पता है यार तुम इंसान हो। तो जो क्या, ये जो शब्द है वो हमें ये बताता है कि वो अस्तित्व में रहने वाला चीज कौन से कैटेगरी को बिलोंग करता है। ये क्या है? ये बिल्ली है। ये क्या है? ये कुत्ता है। ये क्या है? ये हाथी है। ये क्या है? ये इंसान है। कौन है? फ्रांसिस है। तो मतलब ये जो क्या है उसे कहते हैं बीइंग, जो क्या है व्हाट है उसे कहते हैं अस्तित्व, और कौन है उसे कहते हैं व्यक्तित्व। मतलब मेरा एक अस्तित्व है मनुष्यता का और मेरा व्यक्तित्व क्या है फ्रांसिस का। वैसे ही मयूर का अस्तित्व एक है, मनुष्य का अस्तित्व और उनका व्यक्तित्व एक है मयूर का। लेकिन परमेश्वर ऐसा नहीं है, परमेश्वर एक है। कौन है वो? याहवे, यहोवा। परमेश्वर का अस्तित्व एक है यहोवा, लेकिन उनमें व्यक्तित्व कौन है? परमेश्वर पिता है, पुत्र है और पवित्र आत्मा है, तीनों एक हैं। ऐसा नहीं कि पिता पवित्र बन गया, पवित्र आत्मा बन गया और पवित्र आत्मा यीशु मसीह बन गया, तीनों अलग अलग व्यक्ति हैं। आप बोलेंगे ज्यादा कंफ्यूजिंग है ये, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अगर क्रिश्चियंस को लोगों को कंफ्यूज करना ही था मेरे भाई बहनों, इतना कॉम्प्लिकेटेड चीजें क्यों बनाते हैं हम लोग? सिंपल यही बोलते हैं ना, जैसे मुसलमान कहते हैं सूरह इखलास में, यानी कि सूरह वन वन टू एक से लेकर आयतों में और हिंदुइज्म में कहते हैं ना कि एक है खुदा, जो आर्य समाज वाले कहते हैं, दूसरे स्कूल ऑफ थॉट्स में वन गॉड का कॉन्सेप्ट नहीं है। तो क्रिश्चियन भी आसानी से यही बोलते हैं ना, एक गॉड है, खत्म कर दो। लेकिन Bible जो है परमेश्वर जैसा है उसको वैसे ही प्रेजेंट करता है, ताकि आप मानो या ना मानो। अब मैं पॉइंट पे आता हूं। अब मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि एलोहिम मतलब अलग अलग एक मीनिंग होता है उसका गॉड्स प्लूरल। अब प्लूरल एक भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, तीन ही क्यों? क्योंकि Bible हमको तीन ही व्यक्तित्व के बारे में बताता है और वो हमें Bible में अच्छे तरीके से समझ में आता है। तब ये सारे चीजों को मैं समझकर ये वचन के पास आता हूं, उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय छब्बीस वचन में जब परमेश्वर कहते हैं कि आओ हम मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाते हैं, तब मुझे पता चलता है पिता पुत्र पवित्र आत्मा बातें कर रहे हैं, आओ मनुष्य को हम अपने स्वरूप में बनाते हैं। गॉड is love हम कहते हैं। परमेश्वर प्रेम कब बना? दुनिया बनाने के बाद या दुनिया बनाने के पहले? जो ट्रिनिटी में ट्रिनिटी को मानते नहीं है वो एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि खुदा प्रेम क्यों है, लेकिन जो ट्रिनिटी को मानते हैं वो एक्सप्लेन कर सकता है कि प्रेम का मतलब क्या है। अगर परमेश्वर दुनिया बनाने के बाद प्रेम करने लगा, मतलब परमेश्वर दुनिया के पहले प्रेम नहीं था, परमेश्वर का प्रेम किसी चीज पे डिपेंडेंट होता है, तो परमेश्वर जो है नेसेसरी बीइंग नहीं होता है, वो डिपेंडेंट बीइंग बन जाता है। लेकिन खुदा नेसेसरी बीइंग होना चाहिए, डिपेंडेंट बीइंग नहीं। कुरान का खुदा डिपेंडेंट बीइंग है, लेकिन Bible का खुदा नेसेसरी बीइंग है। तो कैसे संभव है कि मनुष्य को सृष्टि करने से पहले खुदा प्रेम करे? किससे प्रेम कर रहा था? ट्रिनिटी के कॉन्सेप्ट में हमें पता चलता है, क्योंकि प्रेम करने के लिए प्रेम होना चाहिए, प्रेम करने वाला होना चाहिए, यानी कि प्रेम देने वाला, प्रेम स्वीकार करने वाला और प्रेम होना चाहिए। यही हम दुनिया के सृष्टि के पहले देखते हैं, पिता पुत्र से प्रेम करते हैं और पवित्र आत्मा उस प्रेम के बंधन को जोड़ते हैं। In the format of Trinity हम एक्सप्लेन कर सकते हैं गॉड is love, और कोई भी फॉर्मेट में हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। ट्रिनिटी के बिना हम बहुत सारे चीजों को जो है बेबुनियाद देख सकते हैं। ट्रिनिटी एक्सप्लेन करती है बातों को। और ये वचन जो आपने उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय छब्बीसवें वचन में आपने जो बताया था, परमेश्वर कहते हैं कि आओ हम मनुष्यों को अपने स्वरूप में बनाते हैं, पिता पुत्र पवित्र आत्मा इन्वॉल्व थे। इसीलिए जब हम कोलोसी की किताब पढ़ते हैं और यूहन्ना की किताब पहला अध्याय पढ़ते हैं, वहां पर हमें पता चलता है यीशु मसीह के द्वारा ही सभी चीजें की सृष्टि हुई। लेकिन पुराने नियम में जाते हैं, वहां कहते हैं कि पिता ने सारी सृष्टि की थी, और कुछ और वचनों में देखते हैं पवित्र आत्मा ने सृष्टि की थी। तो किसने सृष्टि की थी? पिता ने, पुत्र ने या पवित्र आत्मा ने? जब हम ट्रिनिटी को समझते हैं तब हमें पता चलता है पिता पुत्र पवित्र आत्मा ने, एक खुदा ने सृष्टि की। इसीलिए पिता भी सृष्टि करता है, पुत्र भी सृष्टि करता है और पवित्र आत्मा भी सृष्टि करता है। कुछ लोग को समझ में नहीं आएगा, कोई बात नहीं, खुदा को समझने की कोशिश करो। अगर खुदा को इतने छोटे से दिमाग में आप कैद करने की कोशिश करोगे, खुदा फिर बड़ा नहीं है।
बहुत बड़ा एक्सप्लेनेशन हो गया, ट्रिनिटी का लेक्चर हो गया। पाँच मिनट बोल बोल कर हम काफी आज बड़ा लाइव शो हो गया। आज का हमारा रिकॉर्ड है कि हम डेढ़ घंटा लाइव हैं। और भी कंटिन्यू करें या फिर इसी के साथ हमारे लाइव प्रोग्राम को हम समाप्त करें। तो चलिए, कुछ लोग अभी भी नाराज होंगे, उनके कमेंट को मैं देख लेता हूँ। और हो सके वीक डेज में जब मैं ट्रैवल करूंगा, मुंबई से बाहर रहूंगा, मेरे होटल रूम से भी मैं आपसे जुड़कर एक और बार कमेंट का जवाब प्रोग्राम करने की मैं कोशिश करूंगा। लर्न टेक पूछते हैं, क्या पापी आदमी को सजा धरती पे ही भुगतनी होगी या कोई हेल में जाएगा? दोनों। पापी व्यक्ति को जो है दुनिया में भी भुगतना है, दुनिया में तो शारीरिक रूप में हर कोई भुगतता है और उसका पाप का उसको परिणाम चुकाना ही, जैसी यदि वो गवर्नमेंट के खिलाफ या फिर कोई क्राइम करता है तो उसका पनिशमेंट उसको लेना है। और परमेश्वर से अलग रहने का जो जगह है वो नर्क है। अब जो इंसान परमेश्वर से अलग रहना चाहता है वो नर्क में जाता है। परमेश्वर किसी को जबरदस्ती नर्क में ही नहीं जाता, इंसान खुद चुनता है कि मुझे नर्क में जाना है। तो you can not से, हम ये नहीं कह सकते प्रेम करने वाला खुदा कैसे इंसान को नर्क में डाल सकता है। चलिए आगे चलते हैं। विनीता हेमरोम, मैंने आपका कमेंट का जवाब दे दिया है, प्लीज एक बार चेक कर लीजिए। दिलीप कुमार कहते हैं ट्रिनिटी के बारे में वीडियो बनाइए ब्रो प्लीज। अभी तो मैंने इतना डिटेल में एक्सप्लेन कीजिए, देख लीजिए। हाँ, ट्रिनिटी के ऊपर कोर्सेस हम बनाएंगे, पॉइंट बाय पॉइंट जो है हम लोग जाएंगे। सिस्टमेटिक थियोलॉजी बहुत जल्द आने वाला है। ग्रेस मोंडाली पूछते हैं, brother can you explain John one one. अगर आपने मेरा ट्रिनिटी का एक्सप्लेनेशन अभी सुना है तो यूहन्ना का किताब पहला अध्याय पहला वचन समझने में आसानी होगा। In the beginning was the word and the word was with God and the word was God. आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन ही परमेश्वर था। ट्रिनिटी के कॉन्सेप्ट में यह हमें आसानी से समझ में आता है। अब वहां पर जो है पिता और जीसस ये वर्ड ऐड करके देखिए, आदि में वचन था। वचन क्या है? पुत्र यीशु मसीह। मुझे कहां पता चलता है? सीधा आप उसी पहले अध्याय में चौदह वचन में आइए, वहां पर पता चलता है वचन देहधारी हुआ, मतलब वो यीशु मसीह। वो वचन क्या है? यीशु मसीह। सो आदि में यीशु मसीह था, the word was with God, Yeshu Masih खुदा के साथ था, and the word was God, और यीशु मसीह खुदा था। तो वचन ऐसा हो गया है, आदि में यीशु मसीह थे, यीशु मसीह खुदा के साथ थे और यीशु मसीह खुदा थे। यहां पर क्लियरली पता चल रहा है कि यीशु मसीह खुदा है। कुछ लोग कहते हैं कि Bible में यीशु होने का खुदा, यीशु खुदा होने का सबूत नहीं है, Bible पढ़ने नहीं आएगा तो ऐसे नतीजे पे ही पहुंचेंगे। चलिए आगे चलते हैं।
गॉड ब्लेस you कह रहे हैं I am Christian Samuel Emmanuel God bless you brother Mayur भाई, मेरे टीम मेंबर ही अब मेरे को छोड़ नहीं रहे, वो कह रहे हैं कि half an hour more Yash Kataria पूछते हैं can you make your testimony video बहुत जल्द बनाऊँगा। फ़िलहाल अभी उसका सही समय नहीं है टेस्टिमनी का। जैसे परमेश्वर बताएँगे मैं उस समय में टेस्टिमनी वीडियो बनाऊँगा, क्योंकि टेस्टिमनी इन द प्रोग्रेस बहुत बड़ी टेस्टिमनी है, लेकिन उसका अगला हाफ़ का एंड के लिए मैं इंतज़ार कर रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ वो एंड होगा। जब वो टेस्टिमनी कंप्लीट होगा, उस टेस्टिमनी को मैं आपको बताऊँगा और आप उस समय में ये सोचेंगे कि इतना सब कुछ हो रहा था उस समय के, उस समय में भी फ्रांसिस भाई सेवा कर रहे थे तो कैसा उन्होंने किया? परमेश्वर की मदद से, पवित्र आत्मा की सहायता से। अब वो कंप्लीट होने दीजिए और मैं विश्वास करता हूँ वो कंप्लीट हो जाएगा, जो घटनाएँ चल रही हैं वो पूरा हो जाएगा। प्रार्थना कीजिए मेरे व्यक्तिगत रूप के लिए और परिवार के लिए। आगे चलकर बहुत जरूर मैं आपको आ, आ, मेरा गवाही मैं आपको देना चाहूँगा। विकास टोपो पूछते हैं सेकंड कोरिन्थियों में यहाँ पे थर्ड हेवन क्या है? सिंपल, अगर आप यहूदी लोग जैसा स्क्रिप्चर्स को अंडरस्टैंड करते हैं वैसे आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। थर्ड हेवन का मतलब ये नहीं कि तीन हेवन है। पहला हेवन, सेकंड हेवन और थर्ड हेवन का मतलब क्या हो, क्या होता है? पहला हेवन मतलब हमारा जो है एटमॉस्फेयर, जो आप यहाँ पर देख रहे हो, पहला हेवन उसको कहते हैं, जो आसमान है आपको दिखाई दे रही है। सेकंड हेवन स्पेस, जो अंतरिक्ष है, जो आप देख नहीं पाते हो, जो पृथ्वी के यूनिवर्स के बाहर है। थर्ड हेवन जो है जहाँ पर परमेश्वर का रहने का स्थान है, जो Bible हमें पता दे। जो कहा गया कि पॉल कहते हैं I was taken up to the third heaven, तो इसका मतलब यह है कि पॉल को जो है परमेश्वर ने स्वर्ग में जो है उठाकर कुछ दर्शन दिखाए, और यूहन्ना भी जो है प्रकाशित वाक्य वाला। तो ये सारी चीजें आपको अच्छे से समझनी है। यहूदी कॉन्टेक्स्ट में थर्ड हेवन का मतलब हमको ये नहीं जानना है कि इस्लाम में कैसे सात आसमान होते हैं, वन टू थ्री लेवल, जैसे मोहम्मद पहले हेवन में जाते हैं और कहते हैं कि आ, मुझे नमाज पढ़नी है, आ, जो अजान, अजान नहीं कहते हैं, उनका जो प्रार्थना होता है सलात, इतने सारे प्रार्थना करना है, फिर बाद में ज्यादा मिलता है, फिर बाद में दूसरे के पास जाते हैं, मूसा के पास जाते हैं, अब्राहम के पास जाते हैं, तो डिस्काउंट मिलते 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 पाँच बार आ जाता है। तो ऐसे हेवन अलग अलग नहीं है, आपको समझना है कि ज्यूइश कॉन्टेक्स्ट में और ज्यूइश लिटरेचर में हेवंस को कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है। द फर्मामेंट्स मतलब जो एटमॉस्फेयर है, फिर उसके बाद अपना स्पेस, फिर उसके बाद ऊपर आपका जो परमेश्वर का रहने का स्थान, ये कहा जाता है। Sound is okay brother, everything is clear? Okay, चलिए हम इसको कंटिन्यू करते हैं। और शकील आना पूछते हैं सर व्यक्तित्व का मतलब क्या है? व्यक्तित्व का मतलब मैंने बताया मैं कौन हूँ, मैं फ्रांसिस हूँ। फ्रांसिस का व्यक्तित्व क्या है? अगर फ्रांसिस को अगर आपने तारीफ किया तो उसको ज्यादा पसंद नहीं आया, तो मेरा तारीफ मत कीजिए। लेकिन अगर आपने फ्रांसिस को गाली दिया उसको थोड़ा बुरा लगेगा। फ्रांसिस को आपने बोल दिया कि तुम आ, कुछ काम के लायक नहीं हो, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप ये मत सोचना कि फ्रांसिस का कैरेक्टर ऐसा है, <laughs> मैं उदाहरण दे रहा हूँ। तो मुझे दुख होता है, मुझे तकलीफ होता है, मैं इमोशनल हो जाता हूँ, मैं खुश हो जाता हूँ। ये जो इमोशन है, खुश होना, गुस्सा करना, बदला लेने का भावना, ये सब जो है ये व्यक्तित्व होता है, एक व्यक्तित्व। अस्तित्व क्या इंसान, आप भी इंसान, मैं भी इंसान, ये कैटेगरी है, बीइंग कैटेगरी है। लेकिन पर्सनहुड जो होता है वो पर्सनहुड का मतलब होता है जिसमें इमोशंस, हम सोचते हैं, डिसीजन लेते हैं, ये सारा जो है हमारा पर्सनहुड होता है, उसको हम व्यक्तित्व कहते हैं। लर्न टेक पूछते हैं क्या गॉड हमारा फ्यूचर कंट्रोल करता है? बिल्कुल नहीं कंट्रोल करते हैं, लेकिन परमेश्वर को पता है कि फ्यूचर में क्या होगा। अगर आप परमेश्वर के मर्जी के अनुसार अपनी जिंदगी को देंगे तो परमेश्वर जो है आपको हाथ पकड़कर वो रास्ते में नहीं चलाएंगे, लेकिन आपकी अगुवाई करेंगे, आपको रास्ता दिखाएंगे पवित्र आत्मा के सहायता से आ, कैसे चलना है करके। Malaya Kumar, Deep Chetri, Quitty David continue continue कह रहे हैं कि भाई मेरा बैठ बैठ कर मेरा पीठ दुख रहा है, अभी मुझे लाइव प्रोग्राम समाप्त करना पड़ेगा क्योंकि एक घंटा अड़तीस मिनट Glory Apologetics का हिस्ट्री है ये, कितना बड़ा comments का जवाब हमने कभी नहीं किया है। थोड़ा सा इंटरनेट डिस्कनेक्ट क्या नहीं हो गया, आप लोगों ने इतना वसूल लिया है <laughs> यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं। इमैनुअल क्राइस्ट पूछते हैं ब्रदर क्या हम डेली, क्या हम वाइन डेली यूज कर सकते हैं? डेली क्या, वाइन एक भी बार यूज मत कीजिए, मैं तो आपको यही कहूंगा। कुछ लोग कहते हैं कि यीशु मसीह ने वाइन पिया, उसका एक्सप्लेनेशन I think पिछले लाइव प्रोग्राम में मैंने दिया था। यीशु मसीह पुराने नियम को मानते थे और पुराने नियम के अनुसार लीवेंड और अनलीवेंड, यानी कि लीवेंड का मतलब होता है जो खट्टा हो जाता है कि फर्मेंटेशन प्रोसेस में चला जाता है। तो परमेश्वर परमेश्वर का नियम कहता है पुराने नियम का, लीवेंट चीजों को हमें नहीं खाना है। Leavened is also a form of fermentation. तो जो वाइन के बारे में बात कर रहे हैं, एक्चुअल वाइन जो होती है, जो आज दुकानों में मिलती है या फिर पोर्ट वाइन, ये वाइन वो वाइन कहते हैं, वो फर्मेंटेशन प्रोसेस में जाती है। यदि हम ये कहेंगे कि यीशु मसीह ने फर्मेंटेड वाइन पिया, हम ये कह रहे हैं यीशु मसीह ने ओल्ड टेस्टामेंट का लीवेंड अनलीवेंड का लॉ तोड़ दिया। दोनों में से सही क्या है? मैं दूसरे वाले में जाता हूं कि यीशु मसीह ने तोड़ा नहीं, यीशु मसीह ने उस नियम को तोड़ा नहीं, और इससे मैं सेफली कंक्लूड कर सकता हूं यीशु मसीह ने अल्कोहलिक फर्मेंटेड वाइन नहीं बल्कि ग्रेप जूस पिया था। जब यीशु मसीह ने ग्रेप जूस पिया था, मैं वाइन क्यों पीऊं? मैं आज तक किसी भी शराब को या फिर किसी भी वाइन को मैंने आज तक टेस्ट भी नहीं करके देखा है। मैंने कई बार बताया, मैं एक ऐसे मल्टीनेशनल कंपनी के लिए काम करता हूं, बहुत बड़े पोजीशन में, नेशनल लेवल पर, ऑल अक्रॉस इंडिया ट्रैवल करता हूं और आउट ऑफ इंडिया ट्रैवल करता हूं, दूसरे कंट्री में जाकर दूसरों को मैं सिखाता हूं uh, बहुत सारी चीजें मेरे ऑफिस का रिलेटेड बातों को, और बहुत सारा मौका मिलता है पार्टीज में, five star seven star hotels में जब स्टे करवाते हैं या फिर रुकाते हैं, इतने सारे लोग आते हैं और कहते हैं कि पी लो यार, मजे करो, लेकिन मेरा जवाब एक ही होता है, मेरे दोस्त को नहीं पसंद, यीशु मसीह मेरा दोस्त है। लोग कहते हैं कि दुनिया में आया एंजॉय करो, लेकिन उनके सामने मैं गवाही रह पा रहा हूं, इसीलिए मैं आपको भी बता रहा हूं। और कुछ लोग कहते हैं कि फ्रांसिस कमा रहा है यूट्यूब, अरे भाई उन लोगों को पता भी नहीं है कि फ्रांसिस जो है यूट्यूब किस लिए चला रहा है। वो यूट्यूब चला रहा है परमेश्वर के सत्य को बताने के लिए। कमाने की बात आती है तो मेरा ऑफिस का काम काफी है, हमारे टीम मेंबर्स अच्छे ऑफिस में काम करते हैं, उनका सैलरी भी काफी अच्छा है। तो ये अर्निंग वाला नहीं है, ये यर्निंग सोल्स के लिए हम जो है परमेश्वर की सेवा कर रहे हैं। We are not earning from the souls, we are making videos for the yearning souls who want to learn the love of God and the truth of God. चलिए आगे चलते हैं। क्या हो गया, डिस्कनेक्ट तो नहीं हो गया? ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट कमेंट। मनिंदर सिंह कहते हैं if you visit Ludhiana then then please come our church, God bless you bro. Maninder ji, uh, Ludhiana I think मैं बहुत जल्द विजिट करूंगा कुछ ही महीनों में, तो आप हमारे फेसबुक पेज पर जो है आप मैसेज ड्रॉप कर दीजिए और बताइए Comments Ke Jawab में आपने हमसे बात की थी, नंबर ड्रॉप कर दीजिए, हमारे टीम मेंबर कोई ना कोई आपको कॉल करेंगे। और जब मेरा लुधियाना आना होगा ज़रूर मैं आपसे मिलना चाहूँगा और uh, मैं एनकरेज करूंगा कि आप अपने कलीसिया के मेंबर्स को जो है Bible स्टडी में जो है आगे बढ़ाइए, क्योंकि पंजाब में एक ऐसा माहौल है जहां पर हर कोई नबी बन जा रहा है, चमत्कार को नमस्कार वैसा वाला माहौल बन गया, तो Bible स्टडी बहुत चाहिए। तो मैं यह नहीं कह रहा हूं कि मैं लुधियाना में आकर, पंजाब में आकर उनको सुधारने आ रहा हूं, मैं बस आऊंगा आपसे मिलने के लिए। और शिक्षा तो आपको वहीं से देना है, क्योंकि शिक्षा अल्टीमेटली Glory Apologetics के टीम से नहीं आती है, Bible से आती है। इजी बिलीविज्म क्या होता है पीएमजी, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। इजी बिलीविज्म थोड़ा इलेबोरेट कीजिए। एलेक्स पॉल पूछते हैं what is the difference between दाख रस एंड दाख मधु। मैंने क्लियरली आपको एक्सप्लेन किया है, दाख रस जूस है और दाख मधु जो है वो वाइन हो सकता है, लेकिन डिपेंड करता है कि कौन से कॉन्टेक्स्ट में हम पढ़ते हैं। Bible का एक शब्द का मीनिंग हम इजीली नहीं समझ पाएंगे, ये आपको समझना है। आप एक इंग्लिश किताब से या हिंदी किताब से आप डील नहीं कर रहे हो, आप डील कर रहे हैं एरामिक, इब्रानी और यूनानी ग्रीक भाषा के साथ। उस शब्द को जब तक आप कॉन्टेक्स्ट में नहीं पढ़ते हैं उसका मीनिंग आपको चेंज हो जाएगा। क्योंकि जब मैं सेमिनार ले रहा था मदर जेरूसलेम का और जेहोवा's विटनेसेस का, वहां पर एक वर्ड था नेफेश और सूखे, या नेफेश एक शब्द है, ब्रेथ ऑफ लाइफ हिब्रू में कहा जाता है, उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय में, और जो सूखे ये शब्द है उसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है यूनानी ग्रीक भाषा में नए टेस्टामेंट में। तो जेहोवा's विटनेसेस वाले ये शब्द को इस्तेमाल करके कहते हैं कि इंसान का अस्तित्व जो है मरने के बाद नहीं होता, वो जैसे मरते वो खत्म हो जाते हैं, अनंत काल का नर्क वगैरह कुछ नहीं। लेकिन उनका ये कहना सही है, और जब वो वर्ड नेफेश और सूखे को हम पढ़ते हैं तो हमको वही पता चलता है कि इंसान का जो है आत्मा है वो खाली ब्रेथ ऑफ लाइफ है। लेकिन जब उसी शब्द को हम बाकी सारे वचनों में पढ़ते हैं उसका मीनिंग जो है चेंज हो जाता है। तो एक वर्ड का मीनिंग जो है कॉन्टेक्स्ट डिफाइन करता है, ये लिटरेरी स्टाइल है या फिर हिब्रू यूनानी लैंग्वेज लिखने का तरीका है, हमको उसी तरीके से समझना है, ना कि मुझे जैसा समझे वैसा समझना है। That becomes an injustice to injustice for handling any kind of books, चाहे वो Bible हो, कुरान हो या फिर वेद हो, कोई भी संस्कृत बुक हो। निर्विस्पन्ना, only God is great, praise God. आप परमेश्वर की महिमा कीजिए, इंसानों की महिमा मत कीजिए।
परवेज मसीह कहते हैं कि सर गॉड ने अर्थ को पहले बनाया और सन को बाद में, तो अर्थ की एज ज्यादा होनी चाहिए। परवेज जी, इसके ऊपर जो है डिटेल में हमारे चैनल में वीडियो है, विज्ञान और Bible, जो जाकिर नायक ने यही सवालों को उठाया था और यही सवाल आज कुछ चंगू मंगू जो है यूट्यूब में आ गए हैं फ्री इंटरनेट वाले, जो पढ़ाई शायद से की नहीं होगी, जॉब शायद से मिलने रही है उनको। हम तो जॉब करते हैं और साथ साथ में परमेश्वर की महिमा कर रहे हैं, इनको जॉब नहीं मिलती है, गाँव में बैठे बैठे बेचारे क्या करें, टाइम पास नहीं होती है, तो कुछ इंटरनेट से निकालना है, सवाल निकालना और बना देना है वीडियो, लेकिन ये नहीं देखना है कि उस सवाल का जवाब दिया है। तो हमारे चैनल में आप भाई जेरी थॉमस का ये वीडियो है हिंदी में, आप उसे देख सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे सवालों का डिटेल में उन्होंने जवाब दिया है, आप पढ़ सकते हो वहां पर। सोनू कुमार, प्रार्थना नहीं करूंगा मैं, अब आप मेरा आंसर ही नहीं देते, क्यों प्रार्थना नहीं करेंगे आप? आप भाई इतना क्यों भड़क रहे हैं सोनू कुमार? आप, आपका मैं कमेंट देख भी नहीं पा रहा हूं कहां पर है, जो कमेंट मेरे सामने आ रहा है मैं उसको रीड कर रहा हूं। आयन राजू पूछते हैं क्या मैरी जोसेफ की सेकंड वाइफ है, प्लीज बताया, बताओ ब्रो। नहीं, कहां से आया आपको ये थॉट? बिल्कुल नहीं। शकील पूछते हैं कि सर ओनली जीसस के बारे में बताओ। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ओनली जीसस वाले जो है मॉडलिज्म पे मानते हैं, उनका मानना है कि ट्रिनिटी गलत है, खुदा एक है व्यक्तित्व रूप में और अस्तित्व रूप में, और पुराने नियम में वो पिता बन गए, नए नियम में यीशु मसीह बन गए, और आज वो पवित्र आत्मा फिर से यीशु मसीह बनेंगे। मतलब उनके हिसाब से खुदा जो है मास्क बदलता है। जो नाटक में होता है ना खुश दुख, पुराने जमाने में जो है जब नाटक होता था एक ही आदमी जो है मेन कैरेक्टर होता था, चेहरे को जो है सैड वाला लगा दिया और खुश वाला लगा दिया, अलग अलग कैरेक्टर। नहीं, Bible ऐसा नहीं कहता है, Bible अलग अलग व्यक्ति की बात करती है, पिता पुत्र पवित्र आत्मा, और ये तीनों व्यक्ति का जो है प्रकाशन एक जगह पे आपको देखने मिलता है जब यीशु मसीह का बपतिस्मा होता है। यीशु मसीह खड़े हैं, वहां से आवाज आ रहा है ऊपर से, ये मेरा इकलौता पुत्र है जिससे मैं प्रसन्न हूं, और वहां से ऊपर से पवित्र आत्मा कबूतर के नाई ऊपर उड़कर आते हैं। तो यहाँ पर तीनों अलग अलग व्यक्ति का जो है जिक्र है। और वैसे ही अट्ठाईसवां अध्याय मत्ती के उन्नीसवें वचन में भी पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो। वहां पर देखोगे in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. English में जब वर्ड आप देखते हो the definite article, मतलब वो एक अलग स्पेसिफिक चीज को आइडेंटिफाई करता है। The Father, the Son, the Holy Spirit, मतलब तीन अलग अलग व्यक्ति, और उसके बाद नेम्स नहीं लिखा है, इन नामों में नहीं लिखा है, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नामों से नहीं लिखा है, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से, मतलब पिता पुत्र पवित्र आत्मा तीन अलग व्यक्ति है, एक खुदा है, इसलिए वहां पर बहुवचन नहीं एक वचन का इस्तेमाल किया है। वाह, मेरा स्कूल का हिंदी याद आ गया, व्याकरण। बहुवचन नहीं एक वचन का शब्द, सिंगुलर वचन इस्तेमाल किया है वहां पर। चलिए आगे चलते हैं। ऑलमोस्ट हमारा समय हो चुका है, आपने जैसा रिक्वेस्ट किया वैसे मैं लाइव हूं और पंद्रह मिनट और कंटिन्यू करूंगा, और ये पहला प्रोग्राम होगा जो हमारा दो घंटे का है। कोई नहीं, आप जितना परमेश्वर के वचन के नजदीक जुड़ना चाहते हैं, मुझे भी खुशी होती है इस बात के लिए। प्रार्थना में आ, हमेशा बने रहिए।
विनीता हेम्ब्रम पूछते हैं who wrote Deuteronomy chapter 34 in which Moses death is given इनका सवाल यह है कि व्यवस्था विवरण चौंतीसवां अध्याय किसने लिखा? क्योंकि वहाँ पर तो मूसा का मृत्यु हो गया है तो कैसे? ये सवाल को उठाने वाले जो है, दो चीज़ को समझ नहीं पा रहे हैं। सबसे पहला, मूसा कौन है? मूसा नबी है। दूसरा, मूसा के बाद इसराइल के लोगों को किसने लीड किया? किसने? जोशुआ ने, यहोशू ने। तो दो एक्सप्लेनेशन है इसका। एक्सप्लेनेशन नंबर वन मूसा ने पहले ही उनके मृत्यु के बारे में जो है उनको पता था और उन्होंने लिख दिया, क्योंकि वो भविष्य रखता है, भविष्य को जानते हैं, ये एक्सप्लेनेशन है। अगर ये एक्सप्लेनेशन आपको नहीं लेना है, दूसरा एक्सप्लेनेशन ये है कि व्यवस्था विवरण के पैंतीसवां अध्याय आपने जो बताया, चौंतीसवां अध्याय सॉरी वहाँ से जो है यहोशू ने भी लिखा है करके आप इसको कंक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्शन है, आप बोलोगे तो कन्वीनियंट एक्सप्लेनेशन नहीं है, कन्वीनियंट एक्सप्लेनेशन नहीं है, ये प्रोबेबल एक्सप्लेनेशन है जिसे हम फिलोसफी में लेकर आते हैं कि प्रोबेबल एक्सप्लेनेशन क्या हो सकती है। दोनों प्रोबेबिलिटी को लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आता। अगर एक प्रोबेबिलिटी है वो भी वाजिब है, रीजनेबल है कि prophet can predict his death and right, जैसे यीशु मसीह ने अपने मृत्यु को प्रेडिक्ट किया था और पहले बताया उन्होंने। सो इसमें कोई हैरानी हैरान होने वाली बात नहीं है। यश कटारिया पूछते हैं, atheist claim that the death penalty for homosexuals in the Bible is immoral, what should be our justification to this sceptics? उनको बताना है कि जो होमोसेक्सुअल्स को जो दंड दिया जाता है ओल्ड टेस्टामेंट में, वो ओल्ड टेस्टामेंट लॉ के हिसाब से, बट न्यू टेस्टामेंट में जो है होमोसेक्सुअल को दंड अभी नहीं दिया जा रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि कभी नहीं दिया जाएगा। होमोसेक्सुअल का दंड आज स्टोनिंग टू डेथ तो नहीं है, लेकिन जब परमेश्वर का न्याय का दिन होगा उनको दंड मिलेगा। अब ये एथिस्ट लोग कहते हैं कि ये जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। ओह गॉड सॉरी। तो जस्टिफिकेशन के बारे में बात करने से पहले जस्टिफिकेशन के बारे में बात करने से पहले एक एथियस्ट को यह प्रूव करना है कि कौन से बेसिस में किसी चीज को वो सही या गलत कह रहे हैं, क्योंकि एथियस्टिक पर्सपेक्टिव में गॉड नहीं है। अगर गॉड नहीं है तो कौन ये मॉरल ड्यूटीज, नैतिकता के कानून को सेट करता है? खुदा है, इसीलिए वो कहता है कि ये सही है ये गलत है। अगर खुदा नहीं है तो नैतिक कानून नहीं है, नैतिक कानून नहीं है तो किसके आधार पर हम ये कह सकते हैं ये सही है गलत है? तो पहले ये सवाल का जवाब एथियस्ट देना चाहिए। अगर वो मानता है कि खुदा है तो हम खुदा है तो हम ये कह सकते हैं कि खुदा के नजरों में उन्होंने पुरुष और सिर्फ स्त्री को बनाया। और रोमियो की किताब पहला अध्याय में पढ़ सकते हैं कि किस प्रकार इंसान ने लालसाओं के कारण स्त्री को भी जो एक ऑब्जेक्ट जैसा बना दिया। और आज दुनिया में आप देख रहे हो बॉलीवुड में हैरानी वाली बात यह क्या है ना मेरे भाई, बॉलीवुड और हॉलीवुड में कहते हैं कि विमेन राइट, विमेन राइट। आजकल एक्ट्रेस जो है बात करते हैं कि औरतों के लिए इज्जत दो, और वही औरत, वही महिला मिनी स्कर्ट में आइटम डांस करेगी सौ आदमियों के बीच। मेरे को ये लॉजिक बॉलीवुड का समझ में आया नहीं आज तक, और लोग भी इन चीज का वाह वाह करते हैं। तो पॉइंट आपका मैं यही आपको बताने जा रहा हूं कि होमोसेक्सुअल जो है परमेश्वर के आंखों के सामने घिनौना है, क्योंकि परमेश्वर ने पुरुष और स्त्री को बनाया और उनको बनाने का कारण क्या है? उनको दोनों को सिर्फ़ शारीरिक संबंध के लिए नहीं बनाया, परमेश्वर ने एक परिवार बनाया है। हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप एक परिवार है। लेकिन होमोसेक्सुअलिटी क्या है? वहाँ पर एक पुरुष और दूसरे पुरुष या फिर लेस्बियंस हैं, एक स्त्री दूसरे स्त्री के साथ लालसा में जुड़ते हैं। वो रिलेशनशिप नहीं है। लोग बोलते नहीं, उनके अंदर भी प्यार आता है। बेबुनियाद बातें हैं, कितने लोग होमोसेक्सुअल से बाहर आए हैं, उसका गवाही आप यूट्यूब में सुन सकते हैं। और जो हमेशा हर चीज़ों के लिए स्केप्टिकल होते हैं कि वो झूठ बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, उनको ये समझना है कि वो झूठ बोलकर यूट्यूब में आकर अपना रेप्यूटेशन कोई क्यों बिगाड़ेगा। कोई आदमी बोल रहा है कि मैं पहला होमोसेक्सुअल था, मैं गे था और अब मैं प्रभु में आकर मैं आज नॉर्मल आदमी का जीवन जी रहा हूँ, क्यों अपने आप को कोई गे बोलकर अपना इंसल्ट करवाएगा? ये ऐसे अंध लॉजिक भी हमें समझ नहीं आती है। चलिए आगे चलते हैं। शकील आना पूछते हैं, उर्दू में व्यक्तित्व का मतलब क्या है? भाई मेरा उर्दू उतना अच्छा स्ट्रांग नहीं, काश अभी प्रोफेसर अकबर मेरे साथ होते तो मैं उनको पूछ कर बता देता, लेकिन आप फेसबुक पेज में एक बार पूछिए, मैं उनसे पूछ कर आपको रिस्पॉन्ड कर दूँगा। सागर मगाड़े पूछते हैं what about God question. आप God question dot O R G website के बारे में पूछ रहे हैं, बहुत बढ़िया वेबसाइट है, उसका एक ऐप भी आता है, डाउनलोड कर दीजिए, उनके काफी सारे आर्टिकल्स हिंदी में भी है, आप यूज कीजिए, लेकिन सावधानी के साथ जाइए क्योंकि वहां पर भी कुछ आर्टिकल्स हैं जो सही नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूं आपको पता तब चलेगा कौन सा सही है गलत है जब आपको Bible का नॉलेज होगा। Because Charles Spurgeon जो है बहुत अच्छे स्टेटमेंट को उन्होंने कहा है, discernment is not knowing the difference between right and wrong. मतलब आपको परखने का मतलब ये नहीं है कि सही और गलत में फर्क क्या है, परखने का असली मतलब ये है discernment is knowing the difference between what is right and what is almost right. मतलब परखने का वो सही तरीका है जिसमें हम ये परख के देख सकते हैं, फर्क निकाल सकते हैं कि क्या सही है और क्या सही लगता है। बहुत सारी चीजें सही लगता है लेकिन वो सही होता नहीं है। देजावू यानी कि आप उसको हिंदी में क्या कहते हैं, जब आप सड़क में जाते हो तो दूर से आपको लगता नहीं कि रोड में पानी गिरा हुआ है, लेकिन जब आप गाड़ी नजदीक लेकर जाते हो तो वो पानी गायब हो जाता है। बहुत सारी चीजें जो है वैसे ही होती है जो लगता है हमें है करके, लेकिन वाकई में होता नहीं, वो आंखों की धोखा है और इंटरप्रिटेशन का वो धोखा है। मयूर भाई बस करो यार। चलिए बहुत सारे Comments मिस हो गए हैं और मुझे भी बुरा लग रहा है, प्लीज माफ कर दीजिएगा। सागर मगाड़े पूछते हैं once saved always saved is true. मैं इसको पर्सनली नहीं मानता वंस सेव्ड ऑलवेज सेव्ड का। आ, इसे O S A S theory मानते हैं। इसके बहुत सारे अगेंस्ट और नेगेटिव और पॉजिटिव बयान है। यहाँ पर बहुत सारा डिबेट आता है कैल्विनिज्म और एर्मीनियज्म का। अब आप मुझे पूछोगे मेरा व्यू क्या है, मेरा बैलेंस्ड व्यू है। बैलेंस्ड व्यू है मतलब आप क्या कहना चाहते हो? मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा, मैं यही कहना चाहूँगा आप उद्धार पाए हैं ना, बस। वंस सेव्ड ऑलवेज सेव्ड, या फिर मेरा उद्धार होने के बाद मैं उद्धार खोऊँगा, ये जो थॉट है इंसान को एक डर में या फिर एक कंफर्ट जोन में डाल देता है। वंस सेव्ड ऑलवेज सेव्ड वाला जो थॉट है इंसान को कंफर्ट जोन में डाल देता है, बच गए यार अब कुछ भी कर लो। और once saved I can lose my salvation वाला जो थॉट है इंसान को हमेशा डर में रखेगा, अरे तू सैल्वेशन को खोएगा। आपको ऐसा विश्वासी क्या करना है, आपको पता है कि आपने उद्धार पाया है, आपका पूरा कोशिश रहेगा कि पवित्र आत्मा की अगुवाई होने देना है और पवित्र आत्मा जैसा चला रहा है उसके चलाने पर मुझे चलना है। तो यहाँ पर ये थियोलॉजी पे आप ज्यादा अपना सर मत फोड़िए, सुसमाचार बांटिए, go and preach the gospel. मैं बचा या नहीं बचा ये सोचने में जिंदगी चली जाती है, जहाँ की परमेश्वर ने आपको सबको बचाने के लिए बुलाया है, विच is the priority. मेरा मानना यह है कि दूसरे को बचाऊं मैं, वो मेरा प्रायोरिटी है। हाँ, मेरा प्रायोरिटी ये है कि मैं बचाऊं, लेकिन मेरे अंदर आश्वासन है कि मैं बच गया हूं, मेरा जीवन बदल रहा है, रिफॉर्म हो रहा हूं, रीजनरेट हो रहा हूं। तो आपको भी जो है इस चीजों पर ज्यादा समय देकर अपने आप को डराने की जरूरत नहीं है। बानो जेम्स, अगेन मैं आपका ये कमेंट देख लिया तो इसका मतलब ये नहीं है ना कि मैंने आपको कोई कमेंट नहीं देखा, मिस हो जाता है, प्लीज समझने की कोशिश कीजिए। आप मेरे किसी भी क्वेश्चन कर रहे हो के जवाब नहीं देते। नहीं ब्रदर प्लीज एक बार पूछ लीजिए, आप हमारे फेसबुक पेज में भी आ सकते हैं। वैसे प्रिंस राजपूत ब्रदर, कैसे पता चलेगा हमारे साथ होली स्पिरिट है या नहीं? आपको आपके जीवन में एहसास होगा, सही गलत का एहसास पवित्र आत्मा आपको दिलाएँगे, और आपका जीवन जो कल था वो आज नहीं रहेगा, जो आज है वो कल नहीं रहेगा। मतलब जीवन में एक बदलावट दिखती जाएगी। आपका बोलने का तरीका, बात करने का तरीका, चाल चलन, आपके मन के विचार, आप क्या चाहते हो, किस चीज से नफरत करते हो, ये चीजें जब इंप्रूव होती जाती है तो आपको पता चलेगा कि पवित्र आत्मा है या नहीं। पांच मिनट बचे हमारे पास, इसके बाद इस प्रोग्राम को हम समाप्त करेंगे। सुनील मसीह, आपने जो सेंसिटिव क्वेश्चन पूछा है इसको मैं अभी डिबेट नहीं कर सकता हूँ, क्यों अभी डिस्कस नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि बहुत सारे भाई बहन हैं, जवान भाई बहन हैं, उनको ये शब्द का मतलब भी नहीं पता है, और इस शब्द को मैं एक्सप्लेन करने जाऊंगा तो फिर वो लोग खुद इसको सर्च करने जाएंगे और सर्च करते समय गंदी गंदी चीजें आ जाती है इंटरनेट पे। तो प्लीज ये सवाल को आप हमारे फेसबुक पेज में पूछिए, वहां पर इंडिविजुअली आपको गाइड किया जाएगा। पब्लिक में ये चीजों को मैं एक्सप्लेन करके काफी और लोगों को कंफ्यूज नहीं करना चाहूंगा। परवेज मसीह पूछते हैं क्या sons of God he fallen angels है? बिल्कुल नहीं, ये एक गलत थियरी है, इसके ऊपर भी कल्ट्स बिल्ड होते हैं। ये जो सन्स ऑफ गॉड हैं वो शेत के जो है आ, संतान है करके Bible हमको स्ट्रॉन्ग एविडेंस देती है जब हम उसको स्टडी करते हैं। टेक एंटरटेनमेंट पूछते हैं कि जेनेसिस किसने लिखा है? मूसा ने लिखा है। पेंटाट्यूक पहला जो पांच किताब है हम मानते हैं कि मूसा ने लिखा है। देखिए अभी विनीत अब्राहम ने thanks बोला है, अब वो पहले गुस्सा हो रहे थे कि मैंने उनके Comments का जवाब नहीं दिया, मिस हो जाता है, प्लीज समझने की कोशिश कीजिए।
मलया कुमार जी, मैं आपका कमेंट नहीं पढ़ पाया, I am so sorry. Okay, मैं देखता हूँ, अभी बस हमारे पास चार मिनट बचा है। Malaya Kumar please describe me, I have commented five times, मैं आपका कमेंट ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर मयूर भाई आपको मिला तो जरा बताइए उनका कमेंट क्या था मलया कुमार का। हाँ, आपका सवाल यह है कि डिस्क्राइब यशायाह में सातवां अध्याय बीसवें वचन में, in that day Lord shave with razor that is hired by them that are beyond the river. ये सवाल जो है यूजुअली जो है शुएब सैयद और मुसलमान जैसे लोग लेकर आते हैं कि तुम्हारा खुदा जो है क्या है, बार्बर है, नाई है, शेव करता है। अब मैं इनको क्या कहूँ, गधा कहूँ इन लोगों को, क्योंकि माफ कीजिएगा आप बोलोगे फ्रांसिस भड़क गए, नहीं भड़क नहीं गया हूँ, क्योंकि इन लोगों को Bible समझने को I think पूरी जिंदगी लग जाएगी, क्योंकि Bible वही समझ सकते हैं जिनको समझने की चाहत है। जो क्रिटिसिज्म करना चाहते हैं वो कभी समझेंगे नहीं। Bible को जब भी हम पढ़ते हैं, Bible बहुत बार फिगरेटिव लैंग्वेज यूज करती है। तो ये वचन में इसका मतलब ये नहीं कि यहोवा ने जाकर रेजर लेकर उनके सर को पकड़कर ऐसा छील छील कर निकाला, और शुएब से सैयद जो है पागल जैसे उनके जेब में से वो रेजर दिखाते हैं। उनका वीडियो का रिस्पॉन्स जो है, मैं एक एक पॉइंट को मैं रिफ्यूट करने वाला हूं। एक बार ये जो राहुल आर्य ने जितने भी वीडियो बनाया उसका ऑलमोस्ट I think seventy percent हमने रिफ्यूट कर दिया, कुछ और वीडियो बचा है एक्वेरियन गॉस्पेल और यीशु मसीह का अस्तित्व नहीं है, उसका भी जो है रेफ्यूटेशन सीरीज अभी काफी सारे चीज रिकॉर्ड करनी है और रिकॉर्ड हो जाएगा। एक बार ये राहुल आर्य का पूरा स्टोरी सेटल हो जाएगा, ये राहुल आर्य का स्टोरी जब खत्म हो जाएगा फिर उसके बाद जो है मैं ये चीजों को भी लेकर आऊँगा शुएब सैयद का। अगर आप देखोगे जनवरी एक तारीख को मैंने प्रॉमिस किया था शुएब सैयद का सवाल का भी जवाब दूँगा। सवाल पे आता हूं, बोलेंगे कि सवाल से अब कहीं और चले गए, सवाल पे आता हूं। यशायाह की किताब में जो लिखा है उसका मतलब आपको समझना है कि यहोवा जब कहते हैं कि उनके सर को मैं शेव कर दूँगा, पुराने नियम में यहूदी कल्चर में सर को शेव करना एक अपमान करने की बात होती है। आज भी देखेंगे गाँव में किसी को दंड देना है या फिर इंडियन कॉन्टेक्स्ट में भी देखेंगे अगर किसी को लज्जित करना है तो उसको क्या करते हैं, उसका सर का बाल निकाल देते उसको, उसको, उसको गंजा बना देते हैं और उसको गधे पे चलाते हैं। ये इंडियन कल्चर में भी होता है। यहूदी कल्चर में भी गंजा करना ये उसको लज्जा दिखाने वाली बात है। तो परमेश्वर उसको ये कह रहे हैं कि फिगरेटिव वे में कि मैं गंजा करवाऊंगा। अब उससे भी बड़ा वर्स्ट चीज क्या है आप देख सकते हैं, वहाँ पर कहते हैं कि with razor that is hired, मतलब परमेश्वर क्या कहते हैं, मैं वो वस्त्र इस्तेमाल करूँगा जो मैंने उधार में लिया। इसका मतलब ये नहीं कि परमेश्वर जाके बाजू वाले गाँव में बोलेंगे, सलून को बोलेंगे कि ये ये मेरे को बहुत परेशान कर, उसको मैं गंजा बनाने वाला हूँ, थोड़ा प्लीज दे दो ना, ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि वो जो प्रजा, वो जो जाति है, उसको परमेश्वर लज्जित करना चाहता है। कैसे लज्जित करना चाहता है? दूसरे देश के राजा और व्यक्ति से।
उद्धार का रेजर का मतलब होता है बाहर से इसराइल के अंदर के लोग उनको लज्जित नहीं करेंगे और परमेश्वर के कोई सेवक या दास या कोई राजा, इसराइल का राजा उनको लज्जित नहीं करेंगे। जो दूसरा राजा है, दूसरा देश का राजा है, उनके द्वारा जो है मैं इनको लज्जित करूँगा। तो ये वचन का ये मतलब है, वो दिन आएगा जहाँ पर पिता परमेश्वर इस जाति को और इस पीढ़ी को जो है दूसरे देशों के द्वारा लज्जित करेगा, मतलब वो युद्ध में हारेंगे। और ये हुआ भी, जब आगे पढ़ेंगे युद्ध में जो है वो हारेंगे। इसको हमें ऐसा समझना है कि Bible में कौन से शब्द को कैसे इस्तेमाल किया, क्योंकि कुछ कमेंट के पहले भी मैंने बोला Bible में एक शब्द का मीनिंग वैसे ही नहीं लेना है, शब्द का मीनिंग कॉन्टेक्स्ट जो है डिफाइन करता है। उसका काफी सारे एग्जांपल्स हमने Bible में देखी हैं। आशा करता हूं कि अभी मलय कुमार आपने पांच टाइम कमेंट किया और मैंने सातवें बार आंसर किया, मिस हो जाता है भाई, समझने की कोशिश कीजिए। चलिए हमारा समय हो चुका है दो घंटा, इसके आगे हम, मैं अभी बस अपना मोबाइल को, मैं, को मैंने बंद कर दिया। <laughs> इसके आगे हाँ अगर हम एक्सटेंड करेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अगले Comments Ke Jawab लाइव प्रोग्राम में मैं आपसे दोबारा मिलूंगा। लगातार हमारे सेवकाई के लिए प्रार्थना करते रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल के लिए और हमारे सेफ्टी के लिए प्रार्थना कीजिए, प्रोफेसर अकबर के सेवकाई के लिए प्रार्थना कीजिए। हमारे टीम मेंबर जो हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं, Mayur Desai, Ashish Pinto, Vidya, pastor Monish, Jason Jose, Dyson, ये जितने भी सारे लोग हमारे साथ जुड़े हैं, हमारे सेवा में हमें मदद कर रहे हैं, हमें उत्साहित कर रहे हैं, उनके लिए भी प्रार्थना कीजिए, उनके परिवारों के लिए प्रार्थना कीजिए, क्योंकि आगे चलकर और ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स लेकर आए और Bible की गहराई को जाने। एक और बार आप सभी को परमेश्वर आशीष करे और ऐसे ही Bible के ज्ञान में बढ़ने का तड़प और आग आपके अंदर हो, क्योंकि यीशु मसीह का आगमन बहुत निकट है और उस समय के आने तक जितना ज्यादा हो सकता है उतने ज्यादा लोगों को हम यीशु मसीह का शुभ संदेश बांटकर उन्हें भी हम यीशु मसीह का चेला बना सकते हैं। पैसे देकर नहीं, पैसे को तोलने वाले यही देखेंगे, लेकिन हम यीशु मसीह का हम प्रेम देते हैं। तो चलिए एक छोटा सा प्रार्थना के साथ इस प्रोग्राम को हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर इस रात के समय के लिए। दो घंटे तक आप हमारे साथ जुड़े रहे और आपने सारे सवालों का जवाब देने के लिए मदद किया। जो जो भाइयों का कमेंट मिस हो गया है प्रभु मैं विनती करता हूं उनका मन निराश ना हो, हमारे फेसबुक पेज पे वो सवाल पूछे और हम कोशिश करेंगे उनके सवालों का भी जवाब हम दें। प्रभु जितने भाई बहन हैं उनके जवानी के दिनों में अपने आप को वो बनाए रखने के लिए आप में उन्हें मदद कीजिए। पवित्र आत्मा आप उनकी अगुवाई कीजिए और उन्हें संभालिए, उनके परिवारों को संभालिए, उनके व्यक्तिगत के जीवन के जो जो जरूरत है आप अपने समय में आप अपने मर्जी के अनुसार देने के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। जितने भी परमेश्वर के सेवक हैं उनको मैं आपके पवित्र लहू के बाड़ा में देकर मैं प्रार्थना करता हूँ। प्रभु आप उनकी रखवाली कीजिए, पवित्र आत्मा उनकी रखवाली कीजिए और आने वाले सारे ईविल और भयंकर चीजों से उन्हें आप बचा के रखने के लिए मैं विनती करता हूं। हमारे सारे दर्शकों को आपके चरणों में सौंपता हूं, आप उनके साथ रहकर उनकी अगुवाई कीजिए और क्या सही क्या गलत उसका।
एहसास पवित्र आत्मा हमें दिलाते रहिए। ये रात के समय आपके चरणों में सभी को मैं सौंप कर देता हूँ और विश्वास करता हूँ आप हमें आगे ले चलेंगे और आपका विश्वास, आपका वादा पूरा होता है। इसके लिए धन्यवाद। सारा आदर, गौरव, महिमा हम आप ही को देते हैं। मृत्युंजय यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस you. प्रभु आप सभी को आशीष करे। लगातार हमारे सेवकाई के लिए प्रार्थना कीजिए। इस वीडियो को शेयर कीजिए अगर आप आशीषित हुए तो। God bless you, thank you.